परम पूजनिये स्वामी जी, भारत स्वाविमान के सभी सम्माननिये बहनों भाईयों, विश्मुक्त खेती और सम्रुद किसान, इस विशय पर मैं आपसे बात करूँगा, हमारे भारत देश में एक बहुत पुरानी कहावत है, और उस कहावत में ऐसा कहा जाता है, उत्तम खेती मद्यमबान करे चाकरी कुकर निदान, ये हिंदी में कहावत है, इसका आर्थ ये होता है कि खेती जीवन में सबसे उत्तम काम है, सबसे अच्छा काम है, सर्वस्रेश्ट काम है, और व्यापार करना मद्यमदरजे का काम है, बीच के इस सर का काम है, और नौकरी करना किसी की भी, ये सबसे निचले दरजे का काम है, इसको कुत्ते जैसा काम मना गया है, कि जो कुत्ता करता है, वो काम नौकरी करने जैसा है, करे चाकरी कुकर निदान, कुकर कुत्ते को कहते हैं तो हमारे यां नौकरी करना सबसे खराब काम है व्यापार करना उससे थोड़ा बहतर काम है और खेती करना सबसे अच्छा सबसे उत्तम काम है ये भारत में हजारों साल से चला आया लेकिन पिछले 25-30 वर्षों में कुछ उल्टा हो गया हमारे देश में पिछले 25-30 वर्षों में ऐसा हो गया है कि खेती सबसे खराब काम है व्यापार अभी भी मध्यम दर्जे पर है और नौकरी सबसे अच्छा काम हो गया है इस देश में जो भी बेरोजगार किसी व्यक्ति को आप मिलेंगे और पूछेंगे वही क्या करना चाहते हो तो नौकरी करना चाहता है अच्छी खासी पढ़ाई लिखाई करके भी नौकरी ही करना चाहता है बड़े-बड़े हमारे देश के विद्धियार थी बड़े-बड़े से मतलब जो इंजिनिरिंग पढ़ते हैं मैनेजमेंट की पढ़ाई करते हैं डॉक्टरी की पढ़ाई करते हैं पास-साथ साल लगातार मेहनत करते हैं लाखों करोणों रुपए खर्च करते हैं उनसे भी पूछो तो वो भी नौकरी करना ही चाहते हैं, किसी ना किसी नौकरी में उनको जगे मिल जाये, सरकार की नौकरी हो या निजी स्चेतर की हो, प्राइवेट सेक्टर की हो, तो नौकरी इस समय सबसे अच्छा काम हो गया भारत में, व्यापार अभी भी मद्यम वो अब सबसे खराब है, क्योंकि खेती में खर्चा तो बहुत बढ़ गया, आमंदनी नहीं बढ़ी, जिस अनुपात में खर्चा बढ़ा, उस अनुपात में आमंदनी नहीं बढ़ी, हमारे किसान जो खेती करते हैं इस देश में, उनका पिछले 20-25 वर्षों में कितना ख पर फॉसफेट रासाइनिक खाद खरीदने में, ये जो रासाइनिक खादे हैं पिछले सालों में कितनी महंगी हुई हैं, 1991 में यूरिया का एक पैकेट लगबग 60-70 रुपई के बीच में आता था, और एक पैकेट 50 किलो का होता था, अब 2009 में वो यूरिया का पैकेट खरी 300-400 रुपई तक भी बिकता जाता है, हमारे देश में, जिसको ब्लैक में बिक्री हम कहते हैं, इसी तरह एक जमाने में 3-4 रुपई किलो तक डियेपी आता था, अब वो डियेपी 23 रुपई किलो है, एक जमाने में 2-5 रुपई किलो का सिंगल सुपर फॉसफेट होता था, 40 रुपई किलो है, माने अगर आप इसको अनुपात में निकालें या गुने में निकालें, तो यूरिया पिछले 10-15 वर्षों में 7 गुना मेंगा हो गया, डियेपी तो लगबग लगबग 8-9 गुना मेंगा हो गया, सिंगल सुपर फॉसफेट 7-8 गुना मेंगा हो गया, इसी तरह से किसान के काम आने वाला डीजल, जो कभी 3-3.5 रुपई लीटर विका करता था, अब 38-40 रुपई लीटर 10 गुना मेंगा हो गया, माने किसान के खर्चे लगातार बढ़ रहे हैं, 5 गुने, 7 गुने, 8 गुने, 10 गुने, और किसान जो रासाइनिक कीटनाशक और हजार रुपई लीटर तक पहुँच गई, 20 हजार रुपई लीटर तक हमारे यहां जन्तुनाशक और कीटनाशक बिक रहे हैं, तो सैकुनों गुना मेंगा किसानों के लिए जन्तुनाशक, कीटनाशक और कई गुना मेंगी, खाद, रासाइनिक, ये सब किसानों के खर्च बिकता था अब वो 10 रुपाई किलो है तो गेहूं के भाव में बढ़ोतरी मुश्किल से मुश्किल 15-20 प्रतिशत हुई है और रासाइनिक खाद के भाव में बढ़ोतरी 7-8 गुना जादा हो गई है अगर प्रतिशत में आप निकालेंगे तो सेकड़ों प्रतिशत में इसी तरह धान की बात करें आज धान खरीदा जाता है सारे भारत देश में 700-800 रुपाई क्विंटल और आज से 12-13 साल 15 साल पहले तक खरीदा जाता था 500 रुपाई क्विंटल तो धान की कीमत में भी 20-25 प्रतिशत की बढ़ोतरी हुई है लेकिन धान पैदा करने के लिए जो यूरिया डियेपी सुपरफॉस्वेट लगता है या कीटनाशक लगते हैं उनकी कीमतों में 7-800 प्रतिशत की बढ़ोतरी हो चुकी है तो किसान जो बेचे उसकी कीमत तो जादा बढ़ती नहीं है किसान जो बाजार से खरीदे वो कई गुना जादा महंगा हो गया है त असल उत्पादन होती है बिक्री होते ही सारा पैसा किसान के हाथ से निकल जाता है वो या तो खाद खरीदने वाली कमपनियों के जेब में या कीटनाशक खरीदने वाली बेचने वाली कमपनियों की जेब में या किसान के लिए बीच बेचने वाली कमपनियों की जेब में क किसान के पास कुछ नहीं बचता तो दैनिक जीवन के काम चलाने के लिए किसान फिर करज लेना शुरू करता है फिर करज का ब्याज भरना पड़ता है फिर और करज बढ़ जाता है फिर और ब्याज देना पड़ता है और आपको शायद जानकर ये तकलीफ होगी दुख होगा कि भारत में किसान अकेला एक समू है जो चक्रवरती ब्यास देता है करज पर हम शहरों में रहते हैं और शहरों में रहने के लिए मकान बनाना पड़ता है बैंक से करज लेते हैं साधरन ब्यास दर पर हमें बैंक का करज मिल जाता है हम शहरों में रहते हैं, गाड़ियां चाहिए हमको, गाड़ी खरीदने के लिए साधरन ब्याज दर पे करज मिल जाता है, लेकिन किसान अपने खेत में ट्रेक्टर अगर चलाने के लिए ट्रेक्टर खरीदे, बैल खरीदे, किसान जंतु नाशक खरीदे, कीट नाशक खरीद उसके लिए करज लेना पड़े सहकारी संस्थाओं से, पत संस्थाओं से, तो चक्रवर्धी ब्याज पे करज मिलता है किसानों को और आप जानते हैं चक्रवर्धी ब्याज दुनिया में सबसे खतरनाक होती है मैं एक दिन ऐसे ही मनुरंजन के लिए एक छोटा सा आंकलन कर रहा था कि मैं अगर चक्रवर्ती ब्याज की दर पर कहीं से कर्ज ले लू मान लिजे एक प्रतिशत की चक्रवर्ती ब्याज की दर पर सो रुपए का कर्ज में ले लू मातर एक प्रतिशत की चक्रवर्ती ब्याज के दर पर सो रुपई का करज ले लू तो धाई सो से तीन सो साल में वो करज इतना हो जाता है कि संपुन भारत देश की प्रतवी के बरावर का सोना अगर मैं वापस कर दू तो करज मुक्त नहीं हो सकता इतना खतरनाक होता है चक्रवर्ती ब्याज का चक्र आप में से गनित के कोई विद्यारती रहे हो तो आप इसका अंदाजा लगा सकते है हमारा किसान इसी चक्रवर्ती ब्याज के चक्र में फसा हुआ है इस देश का एक भी किसान भाई बहन ऐसा नहीं है जो करजदार नहो क्योंकि खेती में उत्पादन के लिए जो खर्च है वो बहुत जादा और बिक्री के लिए जो लाब है वो बहुत कम तो हरे किसान करजे में फसा है उस करजे के दुश्चक्र में अंतिम नतीजा जो निकलता है किसान के लिए वो ये कि जब वो किसी भी तरह से कर्ज वापस करने की स्थती में नहीं होता तो उसका घर गिर्वी रखता है उसकी जमीन गिर्वी रखी जाती है उसके पत्नी के गहने जेवर गिर्वी रखे जाते है दागीने गिर्वी रखे जाते है अंतमे गाय बेल भेंस उसके गिर्वी रख जाते है और जब सब कुछ गिर्वी रख जाता है उसके बावजूद करजिदार उसके दरवाजे पर आकर साहुकार उसके दरवाजे पर आकर खड़ा हो जाता है बसूली के लिए तो किसान को अपनी इज़त बचाने के लिए एक ही रास्ता है वो आत्मत्या कर लेता है हमारे भारत देश में सरकार के आंकड़ों के अनुसार 56,000 किसान हर साल आत्मत्या करते हैं इस देश में और सरकार खुद मानती है जो F.I.R. के रूप में दर्ज होते हैं वो 56,000 हैं अगर F.I.R. ना हो और किसानों की आत्मत्याए हो सरकार को पता ही ना चले पुलिस को रिपोर्ट ना कराई जाए ऐसी आत्मत्याओं को जोड़ा जाए तो वो लाक से उपर निकलता है हमारे देश के जो राज जहां सबसे जादा किसानों की आत्मत्याए हो रही है पंजाब है उसके बाद हर्याना है फिर आप महराश्र के हैं महराश्र है फिर आंदर प्रदेश है फिर करनाटक है तमिलनाडू है केरल है ये ऐसे 6-7 राज जिफ सारे देश में बदनाम हो गए है किसानों की आत्मत्या के लिए बारत सरकार समय समय पर आत्मत्या करने वाले किसानों के परिवारों का सर्वेक्षन कराती है और उन परिवारों से पूछा जाता है कि आखिर अब बताईए आपके घर में परिवार में आत्मत्या क्यों हुई तो सभी परिवारों के मूँ से एक ही जवाब सुनने को मिलता है वो ये कि हमारी पूरी खेती गिर्वी रग गई हमारे गाए बेल भेंस गिर्वी रग गई घर के आभूशन गेहने गिर्वी रखे जा चुके हैं संपत्ती के नाम पर हमारे हाथ में कुछ नहीं है और साहुकार का करज अभी बाकी है वो देना है बैंक का करज अभी बाकी है वो देना है और फसल इतनी अच्छी हुई नहीं है कि हम करज wrapper पुरा वापस दे सकें अगली फसल करने के लिए भी जेब में पैसा नहीं है अगली फसल के लिए कोई बैंक करज देने को तयार नहीं है क्योंकि पुराना करज वापस करने की हमारी हैसित नहीं है उस इस्टती में क्या करें आत्मत्या ही एक आखरी उपाए बचता है ये जवाब उन सभी किसान परिवारों के मूँ से सुनने को मिला है जिनके यां आत्मत्या हुई है आप जानते हैं महराश्र में विधर्व नाम का इलाका है जहां पिछले दस साल में रहता रहा वरधा सेवा ग्राम ये विधर्व तो सारे देश में बदनाम हो गया है किसानों की आत्मत्या के लिए इसी तरह आंदर प्रदेश का एक बहुत बड़ा इलाका है वरंगल के आसपास का वो सारे देश में बदनाम हो गया है किसानों की आत्मत्या के लिए पंजाब में भटिंडा के आसपास का पूरा इलाका है सारे देश में बदनाम है किसानों की आत्मत्या के लिए केरल में कासर गौड का इलाका है पूरे देश में बदनाम है किसानों की आत्मत्या के लिए करनाटक में उत्री करनाटक, दक्षुनी करनाटक बदनाम हो रहा है किसानों की आत्मत्या के लिए धीरे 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 ये बीमारी गहरी होती जा रही है आखिर आप जिना सोचिए अपने दिल पर हाथ रखे कि कोई किसान अपनी जिन्दगी को खतम कर ले ये तो अंतिम फैसला है और ये अंतिम फैसला कितने बड़े दर्द के बीच वो करता होगा कोई व्यक्ति सामन ने रूप से मरना नहीं चाहता जिसने जीवन पाया है वो जीवन के आखरी समय तक संगर्श करता है जिन्दा रहने के लिए लेकिन किसान हमारे देश में इतना सम्वेदन शील बन गया है कि वो जीवन को ही खतम कर लेता है एक मिनट में और इससे बड़ी विडंबना क्या होगी कि हमारा किसान जिन दवाओं को लाता है कीडे मारने के लिए, जन्तु मारने के लिए, कीट नाशक मारने के लिए उन्ही दवाओं को पी कर वो खुद मर जाता है इस से बड़ा अफसोस और विडंबना इस देश में क्या हो सकती है और ये सारा का सारा दुश्चक्र हमारे देश में किसानों के करजे का करजे में फस कर आत्मत्या करने का ये जुड़ा हुआ है खेती के घाटे से और खेती का घाटा जुड़ा हुआ है उस व्यवस्था से जिसमें किसान के काम आने वाला यूरिया डियेपी सुपर फॉस्फिट तो महंगा होता जाए कीट नाशक जनतु नाशक तो महंगा होता जाए किसान के बीज तो महंगे होते जाए लेकिन किसान के द्वारा उत्पादित की जाने वाली वस्तुएं लगाता है सस्ती से सस्ती बिके और कम से कम पैसा किसानों को मिले कारण क्या है इसका किसानों के दोरा जो उत्पादित की जाने वाली वस्तुएं हैं ये हूँ चना डाल आदी आदी सेक्ड़ों हजारों किसम की चीज़ें किसान भाई पैदा करते हैं इनका सस्ते से सस्ता बिकने का कारण है अंग्रेजियों सरकार के दोरा बनाये गया एक कानून जो भारत में आज़ादी के 63 साल के बाद भी चल रहा है और वो कानून का नाम है एग्री कल्चरल प्राइस कमीशन एक्ट इस कानून में विवस्ता ये है कि किसान जो भी कुछ पैदा करेंगे उसका भाव किसान खुद तै नहीं करेंगे सरकार उसका भाव तै करेगी और सरकार जब इसका भाव तै करती है खेती के दोरा उत्पादित वस्तुओं का तो उसमें सबसे बड़ा धोका किसानों के साथ होता है वो ये कि किसान जो गेहू चना चावल दाल आदी पैदा करता है इसको पैदा करने के लिए किसान जो महनत करता है जो शरम करता है उस शरम का उसकी महनत का मूल सरकार उसको नहीं देती है कितनी बड़ी विडंबना है इस देश की कि किसान साल में 365 दिन खेत में काम करता है और उसको जब फसल का भाव तहु करने के लिए सूत्र बनाया जाता है उसमें किसान की महनत सिर्व ढ़ाई से तीन महीने की जोडि जाती है जबकि किसान पूरे साल कھیत में काम करता है 365 दिन खेत में काम करता है किसान और 120 दिन की उसके श्रम की कीमत उसके फसल के मूली को तै करने में जोड़ी जाती है मतलब सीधा सा ये है कि 8-9 महिने का किसान का जो श्रम है वो बेगार का श्रम होता है वो बिना किसी पैसे के सरकार के द्वारा गणना उसकी कर दी जाती है एक तो सबसे बड़ा धोका ये है कि 365 दिन किसान काम कर रहा है उसका श्रम सिर्फ 3-4 महीने का जोड़ा जाएगा दूसरा धोका किसानों के साथ ही होता है वो ये कि किसान जो खेत में महनत करता है उस श्रम का मूले भारत में सबसे कम लगाया जाता है अगर कोई व्यक्ती बैंक में नौकरी करे चतुर्थ क्लास करमचारी होने की इस तरकी उसका भी श्रम का मूले किसानों से जादा है हमारे देश के बैंक में काम करने वाला चतुर्थ श्रणी का करमचारी एक दिन में बड़े आराम से तीन सो से चार सो रुपए अपनी महनत का श्रम का मूले पा लेता है लेकिन किसान को अपनी महनत का अपने श्रम का एक दिन का मूले सो रुपए से जादा कभी सरकार के दोरा दिया नहीं जाता और ये सो रुपए भी पिछले दो तीन वर्षों में हुआ है दो तीन वर्ष पहले तक तो साथ रुपए ही गिना जाता था किसान की महनत का एक दिन का मूले और इस से भी बड़ा दुख है अफसोस है वो ये किसान काम करता है खेत में अकेले नहीं पूरे परिवार के साथ लेकिन जब उसके शर्म का मूले जोड़ा जाता है तो सिर्फ अकेला उसका पूरा परिवार काम करता है उसकी पत्नी काम करती है बच्चे काम करते है उनका श्रम का मूले सरकार जोडती ही नहीं है उसमें और इस कारण से खेती के द्वारा पैदा होने वाली हर चीज इस देश में बहुत सस्ती है गेहूं 10-11 रुपई किलो, चावल 6-7 रुपई किलो में सरकार खरीद लेती है कपास वगेरा 12-15 रुपई किलो में खरीद लिया जाता है बहुत आंदोलन हो तो 20 रुपई किलो का भाव मिल जाता है शुगर केन गन्ना, वो सबसे सस्ता खरीदा जाता है इस देश में किसानों के खेतों में से और सबसे एक और मुश्किल की बात है कि किसानों से ये सब सरकार खरीद लेती है और उसका भुगतान एक एक साल तक किसानों को नहीं होता आप सब महराश्टर के रहने वाले हैं गन्ना बेचने के लिए किसान जो जो मिलों में जाता है शुगर मिल में जाता है वहां के रिकॉर्ड्स आप चेक कर लीजे किसी भी किसान को कोई भी शुगर मिल तुरंट भुकतान नहीं करती छे मैंने के बाद, आट मैंने के बाद, साल बर के बाद, कहीं कहीं तो दो-दो साल के बाद और यह जो महाराष्ट की कहानी है वो पूरे देश की कहानी कपास बेज देते हैं किसान छेचे महीने साल साल वर उनका बुगतान नहीं होता है सरकार उसको बेज कर मुनाफ़ा कमाती रहती है धंदा करती रहती है किसान की जेब में पैसा नहीं आ पाता तो इन सब कारणों से किसान की आमंदनी हमेशा कम रहती है और खर्चे उसके हमेशा से जादा रहते हैं कितनी बड़ी विडंबना है आप इसको दूसरे तरीके से सोचने की कोशिश करिए कि अगर मैं किसान हूँ आप किसान है बजार में जाकर एक साबुन खरीदें पंद्रे रुपई का तो पंद्रे रुपई का सौ ग्राम साबुन खरीदने के लिए डेड़ किलो गेहूं बेचना पड़ जाएगा 15 रुपए का 100 ग्राम साबुन खरीदने के लिए कम से कम 2 किलो धान बेचना पड़ जाएगा अगर 1.5 किलो गेहूं का मूले हम जाचने की कोशिश करें तो 1.5 किलो गेहूं से अगर आटा बना दिया जाए, आटे की रोटी बना दी जाए तो 2 परिवार के लिए परियाप्त होगी तो जितने में 2 परिवार का पेट भर जाएगा उतने रुपए का गेहूं बेचकर एक 100 ग्राम साबुन हम बाजार से खरीद पाएंगे मतलब सीधा सा ये है कि साबुन का मूले और उसकी कीमत बहुत जादा है गेहूं का मूले और उसकी कीमत बहुत कम है कारण उसका ये है साबुन पैदा करने वाले जो उद्योग पती है उनको साबुन का भाव तै करने का अधिकार है किसान गेहूं पैदा करता है दान पैदा करता है उसको अपना भाव तै करने का ही अधिकार नहीं है और तै भी करे तो सरकार इस फॉर्मूले से तै करती है कि उद्योगों में पैदा होने वाली वस्तूओं की कीमतें अलग तरीके से तै की जाती है खेती में पैदा होने वाली चीज़ों की कीमतें बिलकुल अलग तरीके से तैकी जाती है उद्योगों में जो अश्रमिक काम करते हैं उनका अश्रम मूले बजार के हिसाब से होता है और किसान जो खेतों में काम करता हैं उनका अश्रम मूले सबसे कम होता है इसलिए किसान के ऊपर ये अत्याचार है और इसलिए खेती अभी घाटे का सौधा होती चली जा रहे है खेती के घाटे का सौधा होने का जो सबसे बड़ा कारण हम लोगों को समझ में आता है वो ये किसान के दोरा खरीदा जाने वाला रासाइनिक खाद, जन्तुनाशक, कीटनाशक ये उनका सबसे बड़ा खर्चा है एक औसतन अगर मैं बात करूँ तो किसान की जिन्दगी की आमंदनी का 60% हिस्सा रासाइनिक खाद खरीदने में चला जाता है 20% हिस्सा जन्तुनाशक और कीटनाशक खरीद में चला जाता है और बाकी का जो 20% बचा हुआ किसान का हिस्सा होता है वो उसकी दैनिक जीवन के काम करने में खर्च हो जाता है बेटे-बेटियों का विवा करना है उनकी पढ़ाई करनी है मुकदमे बाजी है उसमें बिजली का बिल है और दूसरे तरह के खर्चे में बाकी 20% निकल जाता है किसान के पास जमा कुछ भी नहीं बचता इसलिए वो हमेशा करजदार रहता है इसका मतलब बिल्कुल सीधा है किसान की जिन्दगी के जीवन के खर्चे को अगर हम अलग कर दें जो 20% का है तो बाकी का जो 80% का खर्चा किसान की जिन्दगी का है वो तो रासानी खाद, जन्तुनाशक और कीट नाशक का ही है और पिछले आजादी के 40-45 वर्षों में खासकर किसानों के बीच में सरकार के दौरा एक बहुत बड़ा दुश्परचार किया गया है वो ये कि किसान अगर रासानी खाद नहीं डालेंगे तो उत्पादन नहीं होगा कीट नाशक नहीं डालेंगे तो फसल खतम हो जाएगी जन्तुनाशक नहीं डालेंगे तो फसल चौपट हो जाएगी तो पिछले 40-00 साल से भारत के बहुत सारे करशी वैग्यानिक और करशी विश्व विद्विद्याल है हमारे किसानों को ये समझाते चले आ रहे हैं कि आपको तो रासाइनिक खाद डालना ही पड़ेगा आपको तो जन्तुनाशक डालना ही पड़ेगा कीट नाशक डालना ही पड़ेगा बिना उसके खेत में उत्पादन नहीं होगा तो ये जो डर और भय हमारे किसान भाईयों के मन में बैठ गया इस डर और भय का अंतिम दुश परिणाम ये है कि किसानों की जिन्दगी का 80 प्रतिशत खर्चा रासाइनिक खाद, कीट नाशक और जन्तु नाशक में जा रहा है बारत के बारे में जरा जानने की कोशिश करें कि ये रासाइनिक खाद, कीट नाशक, जन्तु नाशक कितने बड़े पैमाने पर इस्तेमाल हो रहा है और इसका अंतिम परिणाम क्या हो रहा है तो भारत सरकार के सन 2004-2005 के जो आंकडे हैं वो मैं आपके सामने रखना चाहता हूँ क्योंकि अभी 2008 और 2009 के आंकडे सरकार न भारत के किसान अपने खेतों में एक करोड़ नब्बे लाख मीट्रिक टन रासाइनिक खाद अपनी खेतों में डाल देते हैं, यूरिया, डियापी, डायामोनियम फ़ॉसफेट, सिंगल सुपर फॉसफेट, ये सब तरह की रासाइनिक खाद मिलाकर एक करोड़ नब्बे अगर इसको हेक्टियर के हिसाब से निकाला जाए तो भारत के एक हेक्टियर खेत में लगबग हर साल 114 किलोग्राम रासेनी खाट डाली जाती है एक हेक्टियर खेत में और अगर इसको बाहर से आने वाली खाट के साथ जोड़ दिया जाए सरकार का ये कहना है कि एक करोड़ लाख मीटरिक टन रासेनी खाद सरकार हर साल विदेशों से आयात करती है और वो भी इसमें जोड़ दिया जाए तो ये आंकड़ा और बड़ा हो जाता है अब ये पूरी की पूरी खाद जो हमारे खेतों में डाली जा रही है इसका मूली कितना है और इसके साथ जो कीटना शक डाले जा रहे हैं उसका मूली कितना है वो भी सरकार के आंकड़ों के हिसाब से मैं आपको बताना चाहता हूँ ये जो खाद डालते हैं रासेनी यूरिया, डियेपी, सुपरफोस्वेट आदी आदी इसके वारे में सभी वेग्यानिकों का जो शोध है वो ये कहता है कि जितनी जादा रासेनी खाद आप डालेंगे उतने ही जादा जीव जन्तु आपके खेत के फसल को बरबाद करेंगे ये बड़ा अजीव सा है ये जो संबन्द है ना, खाद जाद डालो तो जादा से जादा कीड़े आएंगे जादा से जादा जन्तु आएंगे अब जादा से जादा जन्तु आएंगे तो उनको मारने के लिए फिर जन्तु नाशक और डालो फिर कीट नाशक और डालो माने खाद ज्यादा डालने का दुश्परिणाम ज्यादा जहर डालना अपने खेत में जन्तुनाशक और कीटनाशक के रूप में हमारे देश के सरकारी आकड़े बताते हैं इंडियन काउंसिल ओफ एग्री कल्चरल रिसर्च के 1950 वावन में हमारे देश के एक हैक्टियर खेत में मुश्किल से 3 किलो रासाई नी खाद पड़ती थी तब हमारे देश में जन्तुनाशक और कीटनाशक सबसे कम बिखते थे अब हमारे देश के एक हैक्टियर खेत में 114 किलो ग्राम खाद पड़ जाती है तो जन्तुनाशक और कीटनाशक सबसे ज़्यादा बिकते हैं मतलब सीधा सा ये है कि पिछले 1952 से 2009 के बीच में जितना जादा से जादा यूरिया डियेपी हमने खेत में डाला है उतना ही जादा कीटनाशक और जन्तुनाशक डालने की जरूरत पड़ी है क्योंकि उतने ही जादा कीड़े हमारे फसल पर लगना शुरू हुए है ये चक्कर क्या है ये जरा समझना चाहिए सरल शब्दों में मैं समझाना चाहता हूँ होता क्या है कि जब हम यूरिया डियेपी सुपरफॉसवेट खेत में डालते हैं तो खेत की मिट्टी में किसान की मदद करने वाले फसल की मदद करने वाले करोडों करोडों जीव होते है आपने बच्पन में थोड़ा भी विज्ञान पढ़ा होगा क्रशी विज्ञान तो आपने दो शब्द पढ़े होंगे एक मित्र जीव और एक शत्र जीव एक मित्र कीट और एक शत्र कीट हमारे खेत की मिट्टी में किसानों की मदद करने वाले भी जीव है और किसानों को नुकसान पहुँचाने वाले भी है जब हम यूरिय डिये पी जादा डालते हैं किसानों की मदद करने वाले जो मित्र कीट होते हैं वो सब मर जाते हैं मित्र जीव सब मर जाते हैं और उनके मर जाने के कारण जो शत्र कीट और शत्र जीव हैं वो फसल पर हावी हो जाते हैं और फसल को बरबाद करने में कोई कसर नहीं छोड़ते और किसानों को वो नुकसा भीत जो है करोड़े हैं, जो भोजन करते हैं, आपको मालूम है जितना रासा इनी खाद, जनतुनाशक, कीटनाशक हम खेत में डालेंगे, वो सम मिट्टी में जाएगा, मिट्टी से पौधों की जड़ों में आएगा, पौधों की जड़ों से तने में आएगा, पत्ते में आएगा, फल में आएगा, और अंतिम रूप से वो आपके पेट में आएगा। अगर खेत में गेहुं पैदा किया गया यूरिया, डियेपी से और उसमें कीट नाशक, जन्तुनाशक डाला गया। तो उस गेहुं को जो भी खाएगा, उसके पेट में वो कीट नाशक जहर जाएगा ही। उसके पेट में वो रासाइनी खाद का जहर जाने ही वाला है इसी तरह से धान के खेट में इसी तरह से डालों के सबजियों के खेट में जो भी खेट में आप डालेंगे अंतिम रूप से वो आपके पेट में आने वाला है तो उस हिसाब से कुछ मैंने निकालने की जानने की कोशिश की तो पता ये चला कि एक साल में जितना कीट नाशक हमारे खेतों में डाला जाता है और एक साल में जितना यूरिया डियेपी रासाईनी खाद खेतों में डाला जाता है अंत में वो हमारे पेट में आता है तो भारत देश के हर व्यक्ति के पेट में साल में एक किलो साथ ग्राम तो रासाई नहीं खात चला जाता है एक किलो साथ सो ग्राम और कीट नाशकों का जो जहर है इंसेक्टिसाइड पेस्टिसाइड का वो करीब करीब 200 ग्राम हमारे हर व्यक्ति के पेट में चला जाता है माने हर साल भारत का व्यक्ति एक किलो 700 ग्राम तो यूरिया डियेपी सुपरफोसफेट खा रहा है और करीब 200 ग्राम भारत का हर व्यक्ति कीट नाशक जनतु नाशक जिनको अंग्रेजी भाशा में कहते हैं क्लोरोपाइरीफॉस, डाइक्रोमेट, मोनोक्रोटोफॉस, डीडीटी, एंडोसलफान, मेलाथियान, पेराथियान, बेंजीन एकसा क्लोराइड, आधी-ाधी नामों से जिनकीट नाशक और जनतुनाशकों को हम जानते हैं, ये हर साल हर व्यक्ति के पेट में 200 ग्राम जा रहे हैं, और रासाइनिक खाद के रूप में 1 किलो 700 ग्राम जा रहे हैं, अब ये अलग बात है कि भगवान ने आपको दो अच्छे से किड्नी दे रखी है, जो इस जहर की सफाई करती रहती है, और अगर जहरी ले कीट नाशक और जनत नाशक प्रूंशक तो अंत में आपके शरीर को जो बीमारियां हो रही है और उससे जो मौतें पूरे देश में हो रही है, वो हमारे लिए बहुती दरदनाख है, हमारे देश में 5-7 लाग लोग कैंसर से हर साल मर रहे हैं, सरकार के आंकडे हैं और रेपोर्ट हैं, हमारे द दस लाग से भी उपर निकल सकते हैं। जो रोज आप खा रहे हरादमी हिंदुस्तान में आधा मिली ग्राम जन्तु नाशक रोज खा जाता है। और यही जहर इकठा होते होते आपको भेंकर बीमारियों का कारण। हमारे देश में कई विशेश अग्यों ने कुछ गंभीर शोद किये हैं। मैं उनकी दो-तीन बाते जो बहुत महत्तु की हैं आपसे कहना चाहता हूँ। कि आजकल हमारी माताओं में और पुर्शों में नपन सकता की जो बीमारी बहुत तेजी से बढ़ी है। बहुत सारी माताओं बहुत सारे पुरुष बच्चा पैदा करने में असमर्थ हैं। इसका मूल जो कारण हैं वो जन तुनाशक और कीट नाशक का भोजन है। फिर हमारे देश में ब्रेन कैंसर फिर हमारे देश में बलड कैंसर इन दोनों के सबसे ज़्यादा जो केसिस बढ़ रहे हैं उसका कारण जनतु नाशक, कीट नाशक और जहरीला रसाइनिक भोजन है फिर हमारे हैं डाइबिटीज के बारे में सबसे ज़्यादा शोद की है जिन वेग्यानिकों ने उनका कहना है कि डाइबिटीज दो सो प्रतिशत ज़्यादा खत्रा पैदा कर देती है उन लोगों को जो जहरी ले जन्तुनाशक और कीट नाशक का खाना खाते है माने एक व्यक्ति अगर सामन ने खाना खाता है जिसमें जहर नहीं है और दूसरा व्यक्ति जो जहर वाला खाना खाता है कीट नाशक और जन्तुनाशक और रासा ने खातका तो जो जहर वाला खाना खा रहा है उसको 200 प्रतिशत ज्यादा संभावना है डाइबिटीज होने की बनिस्बत की उसके के जो शुद्ध खाना खा रहा है इसी तरह कैंसर के बारे में कहते हैं 300 प्रतिशत ज्यादा संभावना है कैंसर होने की जो जहरीला भोजन खा रहे हैं अपने जीवन में नियूरोलोजिकल डिसॉडर आपको बहुत ज्यादा होने की संभावना है तो ये जहरीले कीट नाशक जन्तुनाशक वैग्यानिकों ने अब तक जो शोद की है वो बताते हैं अड़तालीस किसम की ऐसी बीमारियां जिनका इलाज नहीं है दुनिया में किसी पैथी के पास एलो पैथी के पास आदियादी जो प्रचलिक चिकत्सा पद्दती है सारी दुनिया में अड़तालीस ऐसी बीमारियां जो सबसे गंभीर मानी जाती हैं जिसमें cancer, diabetes, hypertension, asthma, bronchial asthma, tuberculosis और आपका neurological disorders और brain के बहुत सारे problems ये सब जहरीले, कीट नाशक, जन्तुनाशक का दुश परिणाम है तो खेतों में डाला जाता है urea, dap, अंत में आता है हमारे शरीर में दुश परिणाम हमको होता है खेतों में डाला जाता है जहर, endosulfan, melatian, peratian, अंत में हमारे शरीर में आता है जहर बनके और हमको दुश परिणाम करता है तो भारत के 115 करोड लोगों का भोजन तो जहरीला होई गया है और उस जहर के कारण हमें जो बीमारियों के ठीक होने पर खर्चा करना पड़ता है बार बार स्वामी जी के मुझे आप सुनते हैं सात लाग करोड रुपए का दवाओं का खर्चा हमारा बढ़ गया है ये सात लाग करोड का सारा का सारा खर्चा एक ही दुषपरिणाम में से निकल रहा है और वो है जहरीली खेती, विश्युक्त खेती, खेतों में डाले जाने वाला रासाइनिक खाद और कीट नाशक और जन्तुनाशक ये तो एक दुषपरिणाम है दूसरा दुषपरिणाम है वो किसानों को प्रत्यक्ष है किसानों को दुषपरिणाम क्या है किसानों की जिंदगी के खून पसीने की कमाई का लगबग लाखों करोडों रुपिया अगर ठीक ठीक से मैं कहूं तो 4,80,000 करोड रुपिया किसानों की जिन्दगी के खुन पसीने की कमाई का ये रासा निकाद और जहरीले कीट नाशक खरीदने में बर्बाद हो जाता है किसानों का खर्चा हो रहा है चारलाक सी हजार करोर यूरिया ڈی-ए-पी और जन्तु-नाशक कीट नाशक खरीदने में और वो सारा का सारा हमारे शरीड में आता है फिर हमें बीमारियों का इलाज कराने में खर्च करना पड़ रहा है करीब 7 लाक करोड अगर दोनों खर्चे को मिला दिया जाए तो लगबग 12 लाक करोड रुपए हमारे देश का सीधे बरबाद हो रहा है खेतों में जो यूरिया ڈی اے پی اور کیٹ ناشک کا جہر डाला जा रहा है उसके कारण और आप जानते हैं ये बारे लाख करोड रुपई की रकम कितनी बड़ी रकम है ये भारत सरकार के एक साल के बजट से दो लाख करोड रुपई जादा है भारत का एक साल का बजट دस लाख करोड का है उससे भी दो लाग करोड रुपए जादा की रकम हमारी खर्च हो रही है ये यूरिया, डियेपी, सुपर फॉस्फेٹ आदी-ादी का खेतों में इस्तेमाल करने से तो एक तो प्रत्यक्ष नकसान है वो किसानों को और दूसरा परोक्ष नुकसान है वो भारत के 115 करोड नागरिकों को और एक तीसरा नुकसान है वो ये कि ये 4,80,000 करोड रुपए जो किसानों के द्वारा खर्च किया जाता है इस खर्चे में भारत सरकार लगबग 1,20,000 करोड की सबसिडी देती है यूरिया, डियेपी और कीट नाशकों पर और वो सबसिडी का सारा खर्चा सरकार आपकी जेब में से निकालती है टैक्स के रूप में तो तीसरा खर्चा आपकी जेब पर डाका सरकार के द्वारा आप सरकार को टैक्स देते हैं विकास का काम करने के लिए उस टेक्स के पैसे में से 1,20,000 करोड रुपए सरकार खर्च कर देती है यूरिया, डियेपी और कीट नाशक कमपनियों को दे देते हैं वो ताकि किसानों को ये आसानी से और सस्ता उपलब्द हो जाए तो आपकी जेब से भी पैसा जा रहा है किसान की जेब से भी पैसा जा रहा है अंत में आप बीमार पढ़ रहे हैं वो पैसा भी आपको लाखों करोडों में खर्च करना पढ़ रहा है तो आप बोलिए कि ये जहरीली खेती और ये विश्युक्त खेती जो हमारे देश में चल रही है इससे लाब किसको हो रहा है लाब सिर्फ एक जगे हो रहा है और वो बड़ी बड़ी विदेशी कमपनियों को जो ये जहरीले रासाइनिक कीटनाशक बेच रही है और हमारे देश में जहरीले रासाइनिक खाद बेच रही है अमेरिका की सेकड़ों कमपनिया हैं जो भारत में ये व्यापार पिछले 40 साल से कर रहे हैं अमेरिका की अलावा यूरोप के देशों की सेकड़ों कमपनिया हैं जो ये व्यापार भारत में पिछले 40 साल से कर रहे हैं आपको एक American Company का नाम जरूर में लेना चाहूंगा, कि अमेरिका की ऐसी ही एक Company भारत में व्यापार करने आई थी, उसका नाम था Union Carbide, उसने भोपाल में एक कारखाना लगाया था, और वो कारखाना जहरीला कीट नाशक बनाने के लिए ही था, उस कारखाने में से 40 मीटरिक ट तडब तडब के मौत की नीद में सो गए थे, और सरकारी आखनों के अनुसार कुल मिलाकर 17,000 लोग उसमें मरे थे, और एक लाख से जादा लोग हमेशा के लिए विकलांग हो गए थे, वो एक American Company की कहानी Union Carbide, इसी तरह से अमेरिका की एक Company बायर, इसी तरह से अमेरिका की एक Company Park Davis, सेकड़ों सेकड़ों अमेरिका की कमपनिया इस देश में जहरीले कीट नाशक का व्यापार कर रही है, और उन कमपनियों को सबसे ज़्यादा मुनाफ़ा हो रहा है, जो पैसा किसान खर्च कर रहे हैं कीट नाशक, जन्तुनाशक करीदने में, वो सारा इन कमपनिय की जेब में जा रहा है, और रासानी खाद जो हमारे देश के किसान खरीद रहे हैं, उसका पैसा भी भारत देश से बाहर जा रहा है, क्योंकि रासानी खाद बनाने के लिए केमीकल की जरूरत पढ़ती है, उस केमीकल का नाम नेफ्था, और ये केमीकल भारत में ज़्याद पैदा नहीं होता, ये विदेशों से आयात करना पड़ता है, क्योंकि ये chemical petroleum by product है और भारत में petrol ज्यादा पैदा होता नहीं, कच्चा तेल ज्यादा पैदा होता नहीं, तो जिन देशों में कच्चा तेल ज्यादा पैदा होता है, वहां से नेफ्था खरीदना पड़ता है, फिर उससे हम ये रासेनिक खात बनाते हैं, तो अंत में सारा का सारा पैसा किसानों की जेब से निकल कर विदेशों में या किसानों की जेब से निकल कर विदेशी कमपनियों के खातों में जमा हो रहा है, माने हर साल का जो हम बारे लाख करोड रुपया फालतू में बरबाद कर रहे हैं इस देश का, वो या तो अमेरिका को समरुद्द बना रहा है, अमेरिकन कमपनियों को समरुद्द बना रहा है, यूरोप की कमपनियों को समरुद्द बना रहा है, किसानों को ग बोलेंगे आखिर ये किसान उसको खरीते क्यों है जरूरत क्या है तो मैं आपको बताऊं कि इन कमपनियों के बड़े बड़े एजेंट गाउं गाउं में घूमते रहते हैं और किसानों को ये समझाते रहते हैं देखो ये बहुत अच्छा कीट नाशक आया ये बहुत इस्प्रे करो तो सब जन्तू मर जाते हैं और धीमे से कहते हैं बस कीमत इसकी 15,000 रुपई लीटर है। फिर किसान को समझाया जाता है कि 15,000 रुपई लीटर भी तुमको महगा नहीं पड़ेगा क्योंकि एक कीट ताशक है जो 1500 रुपई लीटर है वो तुम 35-40 बार इस्प् खरीद लेते हैं। किसानों से जब हम बात करते हैं कि आप इनके चक्कर में क्यों फस जाते हैं तो वो अपनी राम कहानी सुनाते हैं वो कहते हैं कीड़ा आगया फसल पर अब क्या करें फसल चौपट हो जाएगी उसको बचाना है क्योंकि अगला फसल लगाने के लिए जिके लिए ब्याज देना है तो पैसे तो हाथ में चाहिए तो फसल बरबाद होते हुए हम नहीं देख सकते तो किसी भी कीमत पर ये फसल बचानी है इसके लिए कितना भी बड़ा खर्चम करने को तैयार हो जाते हैं ये किसानों की अपनी कहानी तो ये दोनों तरह से दु जहर बेच रही है ये जहर किस किस राज्य में कितना कितना भिक रहा है और कैसे उनका इस्तेमाल किसानों के बीच में करवाया जा रहा है कुछ राज्यवार आकड़े है सबसे ज़्यादा ये जहर जो डाला जा रहा है वो उत्तर प्रदेश में है उत्तर प्रदेश में एक नमबर है पंजाब का पंजाब में हर साल 6900 मीटरिक टन जहर डाल दिया जाता है कीट नाशक और जन्तुनाशक का फिर तीसरे नमबर पे है हरियाना जहां 4520 मीटरिक टन जहर डाल दिया जाता है हर साल फिर उसके बाद गुजरात है फिर आंधर प्रदेश है फिर उसके बाद मद्यप्रदेश है, फिर महराष्ट है फिर ऐसे हिंदुस्तान के 33 राज्य है कुल मिलाकर मैंने आपको बताए 90,000 मीटरिक्टन है जो जो कीट नाशक, जन्तुनाशक डाले जाते हैं उनमें जो सबसे ज़्यादा डाला जा रहा है DDT DDT के बारे मैं आपको एक जानकरी बता दूँ वो ये कि दुनिया के 56 देशों में DDT बनाना, DDT बेचना दोनों कानूनं जुर्म है और कई देशों में तो इतना सक्त कानून है कि DDT बेचते हुए कोई पकड़ा जाए तो 20 साल की सजा हो जाती है 20 साल की कैद हो जाती है ऐसे 56 देशों में DDT बंद है और ये बंद हुए भी कम से कम 20-25 साल हो गए तो दुनिया के 56 देशों में जो DDT बंद है बनाना बेचना वो DDT भारत में धडले से बन रहा है और धडले से बिक रहा है और अंत में आपके शरीर में आ रहा है सबसे ज़्यादा इस्तेमाल हो रहा है डीडीटी का फिर दूसरे नंबर पर सबसे ज़्यादा इस्तेमाल हो रहा है एंडोसलफान का फिर तीसरे नंबर पर सबसे ज़्यादा इस्तेमाल हो रहा है मेलाथियान का फिर बेंजीन एक्साक्लोराइड, क्लोरोपाईरीफॉस, फिर लिंडेन, फिर मोनोक्रोटोफॉस, ऐसे ऐसे करीब करीब 786 किसम के तो पेस्टीसाइड इस्तेमाल हो रहे हैं और 212 किसम के इंसेक्टीसाइड इस्तेमाल हो रहे हैं, अगर कुल मिलाकर देखेंगे तो हजार स से हमारे देश में बेचे जा रहे हैं और किसानों के द्वारा खेत में डाले जा रहे हैं एक और जो गंभीर बात है जो मैं आप से कहना चाहता हूँ कि ये जहर में जो करीब 1100 किसम के कीट नाशक और जन्तुनाशक भारत में डाले जा रहे हैं इन में से 50 प्रतिशत जन्तुनाशक और कीटनाशक उन देशों में पूरी तरह से बंद हैं, जिन देशों की कमपनियों के द्वारा भारत में बेचे जा रहे हैं। जैसे अमेरिका की बहुत सारी कमपनिया भारत में वो जहरीले कीटनाशक बेच रही है जो अमेरिका में बनाना और बेचना जुर्म है जर्मनी की बहुत सारी कमपनिया हमारे ऐसे कीटनाशक बेच रही है जो जर्मनी में बनाना और बेचना बंद है हमारे देश में ब्रिटेन की बहुत सारी कमपनिया, हॉलेंड की बहुत सारी कमपनिया, डेन्मार की बहुत सारी कमपनिया ऐसे जहरीले कीटनाशक भारत में बेच रही है जो उनके देशों में 20 साल से बंद है माने जिन चीजों को वो अपने या पैदा नहीं करते बिकवाते नहीं उनको भारत में लाला कर उनकी कमपनिया डंप कर रही है बेच रही है और भारत को पूरा विश्का भंडार दीरे दीरे उन्होंने बना दिया है मैं आपको एक बहुत गहरी बात कहना चाहता हूँ वो ये कि दुनिया भर के वैग्यानिक जो पिछले 40 साल से कीट नाशक और जन्तु नाशकों पर शोद कर रहे हैं प्रिस्टिसाइड इंसेक्टिसाइड पर काम कर रहे हैं सभी वैग्यानिकों का एक ही निसकर्ष है वो ये कि जो भी जहर हम खेत में डालते हैं कीड़े मारने के लिए या जन्तु मारने के लिए वो मात्र अपने लक्ष में 2 प्रतिशत ही काम में लगता है 98 प्रतिशत जहर तो प्रदूशन बढ़ाने में खर्च हो जाता है इसको और समझाऊं असरल भाशा में मान लिजे खेत में कोई कीड़ा आके बैठ गया कोई फसल है उस पर कोई कीड़ा आ गया मान लिजे नाम लेके कहता हूं अमेरिकन बोल बॉर्म आ गया कपास के पौदे पर सबसे ज़्यादा लगने वाला हमारे कीड़ा है उसको अमेरिकन बोल बॉर्म कहते है ये आ गया लग गया अब इसको मारने के लिए जो जहर छिड़का जाएगा वो पूरा जहर अगर 10 लीटर है कल्पना करिए या 100 लीटर है तो 100 लीटर में 2 लीटर ही जहर काम में आएगा कीणे को मारने के लिए 98 लीटर जहर चला जाएगा मिट्टी में पानी में और हवा में जो प्रदूशन करेगा मिट्टी पानी और हवा को माने मात्र दो प्रतिशत ही काम में आता है कीट नाशक और जन्तु नाशक 98 प्रतिशत तो मिट्टी को खराब करता है पानी को खराब करता हवा को खराब करता है आप पूछेंगे जी मिट्टी को कैसे खराब करता वो तो सीधे सीधे है कि सारा जहर मिट्टी में जाकर मिलेगा और मिट्टी में ये जहर सेकड़ों सेकड़ों साल तक इस्थापित रहता है वो खतम नहीं होता और जानते हैं ये चक्र कैसे चलता है मिट्टी में चला गया सारा जहर कीड़े को मारने में काम आया दो प्रतिशत 98 प्रतिशत चला गया मिट्टी में फिर बारिश हुई बारिश का पानी मिट्टी पर गिरा पानी के साथ वो बहता हुआ कीट नाशाक आ गया नदियों में औ आगया आपके जमीन के नीचे पानी के रिसाव के साथ और जमीन के नीचे के पानी में जाकर वो जहर अगर मिल गया तो वो भूमिगत पानी में जहर मिल गया अब वो भूमिगत पानी को आप निकालेंगे पंप के दौरा और पम्प के द्वारा वो निकालेंगे और वो पानी फिर आप पिएंगे तो वो जहर अंत में आपके पेट में आ गया क्योंकि आप जानते हैं नदियों का पानी सीपेज के माध्यम से जमीन के नीचे रिस्ता रहता है और उसके साथ कीट नाशक चले जाते और दूसरी एक कलपना करिये कि खेतों में बहुत जादा कीट नाशक का जहर डल गया यूरिया डियेपी का जहर डल गया बारिश का पानी गिरा पानी के साथ ये जहर मिलते हुए गाओं के तालाब में इकठा हो गया और गाओं के तालाब में पशू पानी पीने जाते हैं फिर पशू ने वो पानी पिया तो पशू के शरीर में चला गया और पशू के शरीर में चला गया तो उनके खून में आ गया और उनके खून में आ गया तो उनके दूद में आ गया फिर वही पशू का दूद आप पी पी रहें दूद के माद्यम से वो जहर आपके पेट में आ रहा है, वो तीसरा तरीका है, और फिर उसके बाद क्या होता है, आप में से बहुत सारे किसान भाई बहन इस बात को जानते हैं, नासिक जिले से यहां अगर कोई आए हुए कारी करता है, तो नासिक में अंगूर की राक्ष की बहुत जबरजस्त केती होती है, और आप जाकर देखिए कि किस तरह से उस पे फबारा फेका जाता है, औक्जैलिक एसिट का किस तरह से इस परे किया जाता है, कई जगे तो मैंने देखा मेरी आँखों से कि जहर भरा डबा, और अंगूर का वो गुच्छा लट चीजबा, फिर भी धुलता नहीं है, बाजार से जब आप अंगूर खरीदेंगे, तो उस पर सफेद, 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 सफेद आपको इस पस्ट दिखाई देता है, वो सीधे जहर हम खाते हैं, हमारे घर में आने वाले महमानों को भी खिलाते हैं, महमानों को देवता कहते हैं देवताओं को अंगूर के रूप में जहर परोस्ते हैं और वो जहर खाली अंगूर के रूप में हमारे शरीर में नहीं आता है उन अंगूरों को सुखाया जाता है उसकी किश्मिश बनती है उन अंगूरों को सुखाया जाता है और उसका कुछ सूखा मेवा बनाते हैं अंत में वो फिर काते हैं वो हमारे शरीर में आता है इसी तरह टमाटर पर इस्प्रे होता है इसी तरह भिंडी पर इस्प्रे होता है इसी तरह बेंगन पर इस्प्रे होता है कोई ऐसा फल और सबजी अब बच नह लेगा, हवा के कड़ों के साथ वो पूरी जगे फैलेगा, वो स्वांस के रास्ते आपके शरीर में अंदर जाएगा तो हर तरीके से ये दुश्परिणाम जो हो रहा है, वो हमारे शरीर को हो रहा है किसानों की बरवादी तो पैसे के रूप में है और हमारी वरवादी शरीर के स्वास्त के खतम हो जाने के रूप में है, ये बहुत बड़ा दुश्चक्र एक तरह का शर्यंत्र हमारे देश में बना है और चल रहा है आपके मन में एक सवाल आएगा कि आखिर ये सारा का सारा यूरिया, डियेपी, जहरीला की नाशक बनाना किसने शरू किया सबसे पहले दुनिया में कहां से ये आया, किसने बनाया किसने इस पर खोज की किसने इस पर शोद किया ये अगर आपके मन में सवाल आए तो इसका उत्तर में देना चाहता हूँ वो ये कि दुनिया में सन 1949 से 1945 के बीच में एक युद्ध हुआ था जिसको हम सब कहते हैं दुतिय विश्युद्ध इस दूसरे विश्युद्ध में एक तरफ जर्मनी नाम का देश था एक तरफ ब्रिटेन नाम का देश था ब्रिटेन एक तरफ और ब्रिटेन के सहयोगी जर्मनी के साथ जापान था ब्रिटेन के साथ और दूसरे देश थे ये दो देशों के समूह बन गए थे और इन में भयंकर लड़ाई हुई थी और इस युद में लाखों करोडों अर्मों रुपई के हत्यार बेचे गए थे इन हत्यारों को बनाने के लिए रासाइनिक पहरी ले रसाइन बनाए जा रहे थे दूसरे विशुद को लड़ने के लिए हत्यार के रूप में जब दूसरा विशुद खतम हो गया 1945 में तो उन कमपनियों को भी खतम हो जाना चाहिए था जो रसाइन बनाने वाली कमपनिया थी लेकिन युद्ध तो खतम हो गया करोड़ों लोग बेरोजगार हो जाएंगे तो बेरोजगारी नहीं बढ़नी है इसलिए रसाइनों का उतफादन चालू रहा लेकिन युद्ध बंद हो गया तो युद्ध बंद होने के बाद उन रसाइनों का कहां इस्तेमाल हो सकता है इस पर यूरोप के देशों ने और रसाइनों का इस्तेमाल करके खाद भी बनाया जा सकता है यूरिया बनाया जा सकता है जिन जहरीले रसाइनों का इस्तेमाल करके केमिकल वेपन्स बनाया जा सकते हैं उन्हीं जहरीले रसाइनों का इस्तेमाल करके पेस्टिसाइड इंसेक्टिसाइड बनाया जा सकता है तो सारा उत्पादन लग गया फिर जहरीली रासाइनिक खाद बनाने में कीट नाशक और जन्तु नाशक बनाने में और आपको एक मज़ेदार बात में ये बताना चाहता हूँ कि रासाइनिक बम बनाने के लिए जो केमीकल लगते हैं रासाइनिक बम बनाने के लिए जो केमिकल इस्तेमाल होते हैं वही केमिकल पेस्टी साइड और इंसेक्टी साइड बनाने के लिए इस्तेमाल होते हैं केमिकल सेम हैं एक ही जैसे हैं बस उनकी मात्रा में कमी जादा की जाती है बम बनाने के लिए बहुत ज़्यादा मात्रा में और बहुत कंसंट्रेटिड रूप में इस्तेमाल होते हैं और रासाइनिक खाद बनाने के लिए कम मात्रा में और डाइलूटिट फॉर्म में इस्तेमाल होते हैं बस अंतर इतने ही है लेकिन इस्तेमाल दोनों जगे एक ही है तो पूरी की पूरी रासाइनिक उद्योग जो यूरोप और अमेरिका के थे वो यूरिया डियेपी और कीट नाशक बनाने में लग गए और उन्होंने अंदा धुंद उत्पादन किया फिर उनके सामने समस्या य के वो भारत में आ गए और भारत के नेताओं से ज़्यादा हिंदुस्तान में कोई ऐसा अव्यक्ति नहीं है जिनको फुसलाना आसान हो सबसे आसानी से फुसलाया जा सकता है या भ्रमित किया जा सकता है तो इस देश के नेता और मंत्रियों को किया जा सकता है या खरीदा जा सकता है पैसे से तो नेताओं को खरीदा जा सकता है तो यूरोप के देशों के टीम आने लगी 1950 और 60 के दशक में और भारत के नेताओं को ये समझाना उन्होंने शुरू किया कि आप केमिकल फर्टलाइजर खरीदो हमसे पेस्टिसाइड खरीदो इंसेक्टिसाइड और भारत के नेताओं फस गए इस दुश्चक्र में थोड़ा बहुत उनके रिश्वत के लालच में उन्होंने तुरंत हरी जंडी दिखा दी और यूरोप से ये सारा कच्रा रसाइन भारत में आना शुरू हो गया अब भारत के किसानों ने इसका इस्तेमाल किया नहीं तो आजकल कहते हैं BDO, Block Development Officer, इस अधिकारी का एक ही काम होता था, गाउं गाउं जाना, किसानों को फुसलाना और उनके खेत में यूरिया डलवाना, किसान डालते नहीं थे यूरिया, तो ये जो BDO इस तर के अधिकारी होते थे, ये किसानों को कहते थे मुफत में ले लो, जबरजस्ती एक दो बारा पिला दो, फिर ऐसा चसका लगता है कि वो खरीद के पीने लगता है, वैसे ही हमारी मिट्टी के साथ हुआ, हमारी मिट्टी ने हजारों साल से कभी ये रसाइन को चखा नहीं था, इसका स्वाद नहीं मालुम था, मिट्टी में जबरजस्ती ये दाला गया रासनी खाद और कीट नाशक, मिटी को उसका स्वाद लग गया, और मिटी फिर वियसनी हो गई, और वो जहरीली होती चली गई, फिर किसानों ने खरीद-खरीद के डालना शुरू किया, पहले किसान एक पैकेट डालता था पचास किलो का, फिर एक एकड में दो प सायन बनाए थे उनका क्या इस्तेमाल किया जा युद्ध खतम होने के बाद उसका दिमाग लगा कर उन्होंने जो रास्ता निकाला वो अंत में जाकर खतम हुआ भारत के खेतों पर और उसने बरबाद कर दिया हमारी करोड़ों हेक्टेर जमीन को और लाखों करोड़ों किसान को यह कहानी वहां से शुरू होके यहां तक आई और अब इस कहानी में पूरे देश के किसान फस गए हैं सरकारी विभाग और तंत्र फस गए हैं तब अब समस्या के समाधान के रूप में हमारे सामने प्रश्न है कि हम क्या करें एक रास्ता तो यह है कि यह जो जहरीली खे चल रही है पूरे भारत देश में इसको चलने दिया जाए ये जो जहरीली खेती पूरे देश में निकल पड़ी है किसानों के खेत से इसको आगे बढ़ाया जाए एक तो ये है हम सब खामोश बैठे रहे हैं चुपचाप बैठे रहे हैं जो चल रहा है उसको चलने दिया जा इतना जहर बढ़ गया है हमारे शरीर में कि दिल्ली में All India Institute of Medical Sciences ने कुछ माताओं के दूद का परिक्षण किया तो माताओं के दूद में DDT निकला है। इतना जहर बढ़ गया। हरी किषण पुरा गाओं में गया तो आपको हैरानी होगी मुझे बहुत हैरानी हुई गाओं के बाहर एक बोर्ड लगा हुआ था बहुत बढ़ा उस पर गुरुमुखी भाशा में कुछ लिखा हुआ था। मैंने एक पंजाबी गुरुमुखी जानने वाले मेरे सहयोगी को पूछा मैं पूछा ये क्या लिखा है गाओं के बाहर बड़ा सा बोर्ड लगा है तो उसने बड़ी गंबीरता से कहा कि राजी भाई इस पर लिखा हुआ है ये हरी किशन पुरा पूरा का पूरा गाओं बिकने के लिए तैयार है कोई खरीददार हो तो संपर्क करें आप को तो इस पहसी आएगी लेकिन मुझे तो रोना आ गया मैंने का ये क्या लिखा उसने का ये ही लिखा है मैंने का सच कि उसने का बिल्कुल सच ये गाओं बिकने को तैयार है तो क्यों तुर्ण ने का ये तो नहीं मालूम गाओं में चलो तो पूछते तो हम गाओं में किसी में इतनी हैसियत नहीं है कि हम हमारा कर्ज वापस कर सकें इसलिए हमने ये बोट लगा दिया है कि कोई आए और हमारे गाउं को खरीद ले हर परिवार को छे लाक रुपए दे दे हम ये कर्ज हमारा चुकाना चाहते हैं और जिंदगी भर के लिए जो हमारा गाउं हम बहुत दुखी हैं हम बहुत परिशान हैं हर परिवार पर छे लाक रुपए का कर्ज है वो भाई को हमने पूछा ये कर्ज कैसे हो गया तो उन्होंने का इस गाउं की मुख्य फसल है वो कपास है और कपास की फसल पर 35 बार हमको इस्प्रे करना पड़ता है जहरीली दमा 30 बार इस्प्रे करते हैं और इस्प्रे करने के लिए दवाएं खरीते हैं 15-15,000 रुपए लीटर की दवाएं खरीते हैं उसका इस्प्रे करते हैं कई बार वो इस्प्रे भी फेल हो जाता है फसल भी चौपट हो जाती है साहुकार से कर्ज लेकर अगली फसल लगानी चालीस साल पहले तो कोई इसप्रे नहीं करता था, क्यों कि फसल पे कीड़ा लगता ही नहीं था, तो मैंने वो सरदार जी से ही पूछा कि आप याद करके बताओ 40 साल पहले फसल पर कीड़ा नहीं लगता था क्या करते थे आप ऐसा और अब इतना कीड़ा लगता है क्या करते हो ऐसा तो सरदार जी ने बहुत सोचकर बताया तो कहा कि 40 साल पहले हम गाए बैल भैस का गोबर और उसका मूत्र खेत में डालते थे तो हमारे फसल पर कीड़ा नहीं लगता था अब हमने यूरिया डियेपी डालना शुरू किया तो इतना कीड़ा लगता है कि हम कीड़े को मारने की दवा खरीद खरीद के करजदार हो चुके है ये हरी किशनपुरा गाउं की कहानी है और आपको ये सुनकर और दुख होगा कि ये हरी किशनपुरा जैसा भारत में कोई एक गाउं नहीं है ऐसे भारत में हजारों गाउं है जो इतने करजे में डूबे हुए हैं बिकने को तैयार है मैं विधर्व में दस साल रहा हूँ दस साल में विधर्व में मैंने सौ से ज़्यादा गाउं देखे हैं जहां इसी तरह के बोड लगे हुए हैं ये गाउं विकाउ है क्योंकि गाउं के किसानों पर कर्ज बहुत हो गया ये एक कहानी एक और कहानी मैं सुनाना चाहूंगा आपको कि ये यूरिया, डियेपी और जहरीले कीट नाशकों का क्या दुश्परिणाम होता है मैं एक बार गया था केरल के जिले कासर गौड में कासर गौड एक जिला है केरल का करनाटक के बॉर्डर पे है करनाटक का एक जिला है उडुपी उडुपी जहां से समाप्त होता है कासर गौड जिला वहीं से शुरू हो जाता है तो उडुपी और कासर गौड के बीच का इलाका वहाँ एक गाउं है उसका नाम है पडरे पढ़रे गाओं में सबसे ज़्यादा खेती होती है काजू की और काजू का फसल ऐसा ही फसल है जिसमें सबसे ज़्यादा कीड़ा लगता है जैसे कपास की फसल पर सबसे ज़्यादा कीड़ा लगता है वैसे ही काजू की फसल पर सबसे ज़्यादा कीड़ा लगता है हेलिकॉप्टर किराय पे लेते हैं और उसमें जहरीले कीट नाशक जिसका नाम एंडोसलफान है वो हेलिकॉप्टर में भरा जाता है और पूरे गाउं के काजू के पेड़ पर जो 4700 एकड में है वो छड़का जाता है एंडोसलफा 20 साल से लगाता है जब मैं पहली बार उस गाउं में गया था तब उन्होंने बताया कि हम 20 साल से ये छड़क रहे है और लगाता है और वो छड़कने का दुश्परिणाम क्या हुआ है कि वो मैंने आपको बताया 2 प्रतिशत एंडोसलफान तो कीड़े मारने में चला जाता है 98 प्रतिशत गाउं के तालाब में जाके घुल जाता है और गाउं के तालाब का पानी गाउं के लोग पीते है तो उनके शरीर में वो एंडोसलफान आ जाता है परिणाम ये हुआ है कि पिछले 20 वर्षों से पढरे गाउं में कोई भी नया बच्चा पैदा नहीं हुआ है तालिमत बज़ाई ये इस पर 20 साल से नया बच्चा पैदा नहीं हुआ नपुन सकता इतनी अधिक है उस गाउं में, इस्त्री और पुर्षों में बच्चे पैदा होने की संभावना नहीं पुर्षों के वीरे में शुक्राणू नहीं है माताओं के वो अंडाणू नहीं बन रहे है और उस पर रिसर्च करने के लिए इंडियन काउंसिल और मेडिकल रिसर्च की जब टीम गई एक बहुत बड़े वरिस्ट डॉक्टर के नितरत्तु में डॉक्टर मोहन कुमार उनका नाम है उन्होंने जब पूरे गाओं के लोगों का बलड सेंपल लिया तो पता चला कि गाओं के लोगों के खून में एंडोसलफान नाम का कीट नाशक घुज गया है और जितना मनुष्य की सहन करने की शक्ती है जिसको हम टॉलरेंस लिमिट कहते हैं उससे चालीस गुना ज़्यादा है ये गाओं के लोगों का खून रक्त परिक्षण जब किया तो डॉक्टर मोहन कुमार की टीम ने ये पाया और वो टीम ने फिर बताया कि ये खून में इतना ज़्यादा इंडो सल्फान है इन लोगों को तो सवाल ही नहीं उठता कि बच्चे पैदा हो जाए फिर पता लगाया गया कि बच्चे पैदा नहीं हो रहे है ये तो एक बीमारी और क्या क्या है उस गाओं में पता चला हर घर का दूसरा और तीसरा आदमी कैंसर का शिकार है हर घर में फिर और ज़्यादा रिसर्च हुई तो पता चला कि गाओं में जितने बच्चे हैं जो पैदा हो गए 20 साल पहले उनको अगर आप देखोगे तो किसी की उमर 4-5 साल से जादा नहीं लगती जो 20 साल से बड़े हैं क्योंकि शरीर का ग्रोथ ही नहीं हुआ है वो बिल्कुल छोटे से बच्चे हैं अभी भी गाओं में हम लोग गए तो देखा घरों के दरवाजों पे बच्चे बैठे हैं स्कूल में बच्चे खेल रहे हैं कुछ बच्चों के हाथ ऐसे हैं कुछ बच्चों के हाथ ऐसे हैं किसी के पाउं ऐसे हैं किसी को एक हाथ में आठ नौ उंगलिया हैं किसी को पाउं में दस से बारे उंगलिया हैं और किसी के पाउं बिल्कुल पीछे की तरफ मुड़े हुए हैं इसी को आधा पाओं है एक पाओं ही नहीं है। इस तरह के वीसियों बच्चे। और जालकर बच्चों को हमने देखा तो शरीर छोटा सा है, सिर बहुत बड़ा है। एक बच्चे का सिर इतना बड़ा कि वो हिला नहीं सकता, हमेशा लेटा रहता। उस बच्चे की अमर भारी है, हाथ पाउं एकदम छोटे हैं, या सिर एकदम छोटा है, हाथ पाउं बहुत भारी है, या किसी को आखें जो है ना जनम से अंदे हैं, कोई बोल नहीं पाता है, किसी को हमेशा मूँ टेड़ा रहता है, ऐसा लगता है जैसे पैरलिसिस हो गया, नियूरोलोजिकल डि इसलिए मैं इस गाउं में आया सेवा करने के लिए, यहां आकर पता चला, कि दुनिया का इतना खतरनाक नरक तो किसी भी देश में नहीं होगा, जो इस केरल के कासर गौड जिले के पड़रे गाउं में है, शादी नहीं होई, कोई अपनी बेटी उस गाउं में भेजने को तयार नहीं है, कोई उस गाउं की बेटी को अपने घर में लाने को तयार नहीं है, इतनी दुखदाई कहानी उस पड़रे गाउं की है, और उस पड़रे गाउं में जब हमने प्रवेश किया था, तो वहां भी मलियाली भाशा में यही लिखा हुआ था, कि केरल तो भारत का स्वर्ग है लेकिन ये गाओं दुनिया का नर्ख है कारण जहरीला कीट नाशक एंडोसलफान जो वहां छिड़का जा रहा है 20 साल से कहां पर काजू के बागानों पर काजू के ख्रेडों पर तो ये इस तरह के भारत में आप ढूनने निकलेंगे तो सेकडों गाओं निकलेंगे इतनी बड़ी तरासदी हमारे देश में ये जहरीले कीट नाशकों से इंसेक्टिसाइड पेस्टिसाइड से और जहरीले रासनी खादों से हो रही है तब अब प्रशन उठता है कि आखिर इसका विकल्प क्या क्या करें हम तो हमें लगता है इसका एक ही विकल्प है एक मात्र विकल्प है वो ये कि भारत के किसानों को इस बात के लिए तैयार किया जाए कि वो जल्दी से जल्दी इस जहर को खेत में डालना बंद करें और इस जहर के स्थान पर कोई अमरुत तब तु उपलब्द हो हमारी प्रकरती के द्वारा उसको अपने खेतों में खाद के रूप में, कीटनाशक के रूप में डालें और धीरे धीरे ये धरती जो पूरी तरह से प्रदूशित हो गई है, बरबाद हो गई है इस धरती को वापस ठीक किया जाए, मिट्टी को वापस ठीक किया जाए, पानी को वापस ठीक किया जाए हमारी हवा को वापस ठीक किया जाए माने एक ही बात किसानों को समझानी है विश्मुक्त खेती करो अभी तक विश्युक्त खेती कर रहे हो अब विश्मुक्त खेती करो स्वजेशी खेती करो स्वावलंबी खेती करो कम खर्चे वाली खेती करो ये जहर डालना पूरी तरह से बन करो क्योंकि ये जहर किसानों को भी मार रहा है और हम सब नागरिकों को भी मार रहा है भारत सरकार के एक आंकड़े को और मैं आपसे कहना चाहता हूँ सरकार के आंकड़े हैं कि भारत में जितने किसान ये जहर छड़कते हैं न कीट नाशक पेस्टिसाइड इंसेक्टिसाइड खेट में इन मेंसे हर साल सत्तर हजार किसान मर जाते हैं हर साल जो छिड़कते कैसे मर जाते हैं आपको मालूम है जब वो छिड़केंगे कीट नाशक और जन्तु नाशक तो वो मिट्ती पर जितना गिरेगा फसल पर जितना गिरेगा उससे जादा तो स्वास के माध्यम से आपके शरीर में आने वाला है और जादातर किसान भाई बेहनों को मैंने देखा है बूँ पे कोई मास्क नहीं लगाते हैं ऐसे ही छड़कते हुए चले जाते है तो सतर हजार किसान हर साल इस देश में मर जाते है सारी दुनिया में कीट नाशकों के दौरा जहरीले कीट नाशकों को गरीब देशों में जो बेच रही हैं विदेशी बहुराश्मी कमपनियां उनके ऐस्प्रे के दौरा, तीन लाख किसान मर रहे है सारी दुनिया के विकाशशील देशों में, गरीब देशों में, उसमें से सत्तर हजार किसान अकेले भारत में मर रहे हैं, जिनकी IAR धर्ज होती है, पुलिस स्टेशन में, जिनकी IAR धर्ज नहीं है, ऐसे आख़ें को हम जिन ही नहीं सकते हैं वो कितने अधिक होंगे और उसके बाद हम जो मर रहे हैं जहरी ले सबजियों को खाकर दालों को खाकर अनाच को खाकर उसके बारे में तो सरकार अभी तक पूरी तरह से मौन है कि खाकर मरने वालों की संख्या कितनी है इस देश में अगर कैंसर से होने वाली मौतों को जोड लिया जाए इस देश में और कैंसर जैसी गंबीर बीमारियों से होने वाली मौतों को जोड लिया जाए तो यह आकरा तो लाखों के उपर निकलेगा इसलिए अब हमको एक फैसला तो लेना ही पड़ेगा सारे किसानों को वो ये कि अब हम जहर वाली खेती नहीं करेंगे विश अपने खेत में नहीं डालेंगे यूरिया डियेपी नहीं डालेंगे एंडोसलफान, मेलाथियान, पेराथियान जैसा जहर नहीं डालेंगे अब जहर मुक्त खेती करेंगे विश्मुक्त खेती करेंगे ये संकल्ब जिस दिन हमारे किसान लेंगे उसी दिन से याक्तरा शुरू हो जाएगे और ये संकल्ब किसान भाईयों को आज नहीं तो कल लेना ही पड़ेगा मैं विनमरता पूरवक उनसे एक बात कहना चाहता हूँ अगर आप मेंसे कुछ किसान भाईय है तो इस बात को गंबीरता से सुने जबसे किसानों ने یूरिया डिये पी सुपरफोस्ट की खेती की है जहर डाला है मिट्टी में और जबसे किसानों ने अंडो सलफान मेलाथियान जैसे सेकडों सेकडों जहर डाले है मिट्टी में इसमें से पैदा हुआ पशूओं का जो चारा है न वो पशूओं ने खाया है और पशूओं के शरीर में भी ये जहर गया है हमारी गाए के शरीर में जहर है डीडीटी हमारी गाए के दूद में है डीडीटी आप सुनकर हैरान हो जाएंगे गाए का दूद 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 में सबसे अमरुत तत्तु वाला माना जाता है उस गाए के दूद में डीडीटी है तो पशूओं के शरीर में भी डीडीटी आ गया इंडोसलफान आ गया, मेलाथियान आ गया जहरीले कीटना शक पशुओं के शरीर में आ गए क्योंकि उनको चारा वही खाने को मिला जिस चारे को यूरिया डियेपी से पैदा किया गया और इसमें सबसे बड़ा दुरुभाग इस देश का जो हो गया वो ये अभी थोड़े दिन पहले मैं क्रशी वेग्यानिकों के साथ एक गड़ मुक्तेश्वर नाम के छोटे से गाउं में गया था एक फार्म को देखने के लिए वहां जाकर मेरी आँखें फटी रह गई ये जानकर मैं हरान हो गया इंडियन काउंसिल ओफ एग्री कल्चरल रिसर्च के वेग्यानिक ये कह रहे हैं कि राजी भाई ये जहर जो खेतों में डाला है किसानों ने इस जहर के कारण 65 प्रतिशत गाए और भेंस बांज हो गई है समस्ते हैं वो बच्चे पैदा नहीं कर सकते संतान नहीं दे सकते गाए भेंस 65 प्रतिशत गाए भेंस मांज हो गई इन्फर्टाइल हो गई और तब मुझे पता चला कि 65 प्रतिशत इन्फर्टिलिटी का रेट है हमारे पशुओं में माताओं में बेहनों में आप अंदाज लगा लीज़े कम से कम 20-25 प्रतिशत तो माताओं बेहनों में निकल आएगा अगर यही आखड़ा हम कोशिश करें गुजरात में है स्वामी जी कह रहे हैं गुजरात में तो यह है 20-25 प्रतिशत गुजरात के कुछ जिलों में जहां शायद यह जहर जादा डलता होगा तो हमारी माताओं बेहनों में 20-25 प्रतिशत इन्फरिटिलिटी बांच पना जाए हमारी गाए और भैसों में 65 प्रतिशत बांच पना जाए अंतिम दुश्परिणाम जानते हैं क्या होगा जब गाए और भैस बांच हो जाती है संतान देने में असमर्थ हो जाती है कोई किसान उसको घर में खाना खिलाने को तैयार नहीं होता वो सीधे उनको कसाई को बेच देता है और कसाई ऐसी गाए और भैसों को काट कर उनका मास दुनिया के देशों को बेच देते हैं हर साल हमारे देश में गाए बैल भैस जैसे बड़े चार करोड पशू इसी कारण से कट जाते आफ इस बात का अंदादा और एहसास करने की कोशिश करिए कि यूरिया डियेपी एंडोसलफान जैसे जहर ने हमारे पशूओं को बांज बना दिया और अंतिम इस्तिती में वो पशू कतल खाने में कटने के लिए जा रहे हैं चार करोड पशू हमारे कट रहे हैं हर साल और उन चार करोड पशूओं का एक छोटा सा हिसाब मैंने निकाला कि इनी चार करोड पशूओं को अगर हम कटने से बचा सके और इनका बांजुपन का इलाज कर सके तो यही चार करोड पशू हर साल इस भारत देश को पंद्र हजार करोड की आमंदनी दे सकते हैं माने हर साल पंद्र हजार करोड की आमंदनी का नुकसान हो रहा है पशुओं के कटने से गाए और भैस मा नहीं बन पा रही है बच्चों को नहीं दे पा रही है किसान कसाई खाने में बेच रही है कि जिन दूनी राच चोगनी ये कसाई खानों की तरक्की कैसे बढ़ रही है हमारे यां दूद देने वाली डेरियां तो कम होती जा रही है दूद का उत्पादन तो घटता जा रहा है लेकिन पशूओं को काटने वाले कतल खाने लगातार बढ़ते जा रहे है ये दिल्ली से हरिदवार के बीच का ही सर्वे करो तो पशूओं को काटने वाले कतल खानों के विकास की दर 300% से बढ़ी है यहां पर तब बात समझ में आ गए बिलकुल साफ साफ कि पशूओं को काटने के कतल खाने तब तक बढ़ते ही रहेंगे जब तक गाए और भैस हमारी बांज रहेंगी संतान उत्पन करने में असमर्त होंगी तो किसान उसको कसाईों को ही पेचेगा क्योंकि वो और किसी काम के हो नहीं सकते और कसाई उसको काटेंगे और उसका मास भी बजार में बिकने के लिए ही जाएगा तो अगर हमें ये कतल खाने बंद कराने हो, अपने पशूओं की जान बचानी हो, अपनी अर्थव्यवस्ता में हजारों करोड रुपई की ब्रद्धी करनी हो, और बारे लाक करोड रुपई जो फाल्तू में हमारा बरबाद हो रहा है, इसको किसी तरह से बचाना हो, देश क वाली खेती बंद कर दें, विश डालने वाली खेती बंद कर दें, जहर मुक्त खेती करें, विश मुक्त खेती करें, यही एक रास्ता है और कोई रास्ता नहीं, फिर किसान बाई पूचेंगे, अच्छा ठीक है, आपकी बात मान लिया, हम जहर नहीं डालेंगे, यूरिया और खेती करते हैं तो एक जानकरी देना चाहता हूं कि हमारे खेत में जो कुछ भी पैदा होता है पौधे का निर्मान जो खेत में होता है बीज, बीज में से पौधा, पौधे से फल तो फल जादा से जादा मिले तो पौधा अच्छे से अच्छा हो तो बीज अच्छे से अच्छा हो और जिस मिटी में बीज डाला गया वो मिटी अच्छे से अच्छी हो ये सीधा एक चक्र है तो मिटी अच्छी से अच्छी होनी चाहिए बीज अच्छे से अच्छा होना चाहिए फल तो अच्छा मिलने ही वाला है तो मिटी को अच्छा बन इसके लिए कौन सी रासानिक करिया है, इसके लिए क्या करना पड़ेगा, इसके लिए भगवान ने, ईश्वर ने, प्रकरती ने हमको इतनी सुन्दर वस्तू दी है, मिट्टी का जहर तीन साल में पूरा खतम हो जाता है, अगर लगातार उस मिट्टी में पशूओं का गोब और मूत्र मिलाकर डाला जाए, जैसे गाए है, जैसे भैस है, जैसे बैल है, तो गाए बैल भैस का गोबर, गाए बैल भैस का मूत्र, पशूओं का गोबर, पशूओं का मूत्र, ये दोनों मिलाकर मिट्टी में लगातार डाला जाए, अगर तो मिट्टी तीन साल में पू उस जहर की सफाई करने की ताकत आपकी किड्नी में है वैसे ही पशूओं के गोबर और मूत्र में जहर को साफ करने की सबसे ज़्यादा प्रकरती के द्वारा भगवान के द्वारा दी गई ताकत है तो पशूओं का गोबर और पशूओं का मूत्र अगर भरपूर मात्रा में मिट्टी में डाला जाए तो एक साल लगातर डालो दो साल लगातर डालो तीसरे साल डालते डालते मिट्टी पूरी तरह से सात्विक हो जाती है उस मिट्टी में विश पूरी तरह से खतम हो जाता ह और 100% मिट्टी निरापत हो जाती है विश्मुक्त हो जाती है अब अब बताओ इस सस्ता और इस से अच्छा इलाज कहा हो सकता है अब इसका दो फाइदे एक तो मिट्टी हमारी जहर मुप्त हो गई विश्मुक्त हो गई दूसरा पशू का गोबर और मूत्र अगर हमने खेत में डाला और उस गोबर और मूत्र से ये काम हुआ तो पशू की इज़त हमारे जीवन में बढ़ गई उनका सम्मान हमारे जीवन में बढ़ गया क्योंकि वो हमारे लिए दूद के अलावा भी लावकारी सिद्ध होए और पशू अगर ज्जाना लावकारी सिद्ध होने लगे है किसानों को तो फिर कोई किसान पशू को बेचे गा ही नहीं और कसाई के हाथ में वो लंगे गे ही नहीं तो काटने को उन्हें मिलेगा क्या तो कतल खाने अपने आप बंद हो जाएंगे तो पशू हत्या का पाप जो इस देश के माते पर लगा हुआ है वो बिलकुल साफ हो जाएगा धुल जाएगा वो भी काम होता है गो माता की हत्या का कलंक भी मिटेगा और जिन ICAR के वेग्यानिकों ने कुछ काम किया है पिछले दस बारे वर्षों में वो मुझे बताते हैं कि अगर खेत में लगातार गोबर गोमूत्र डाला जाए उसमें से घास चारा पैदा किया जाए और वो घास चारा तीन साल किसी भी गाए भैस को लगातार खिला दिया जाए तो उस गाए भैस का बांज़पन भी खतम हो जाता है और चौथे साल वो संतान देने की स्थती में आ जाती है एक वेग्यानिक जिन्हों ने बहुत रिसर्च किया उनका तो यहां तक कहना है कि ये भशुओं के शरीर में जो जहर चला गया है इस जहर को बाहर निकालने के लिए कुछ आयरुवेदिक जड़ी बूटियां है उन जड़ी बूटियों को लगातार बशुओं को खिलाया जाए तो पहले ही वर्ष में बहुत सारी गाय और भैस मा बन जाती है और उस वेग्यानिक ने एक हजार गाय और भैसों पर ये परिक्षन किया है और उनका नाम है डॉक्टर विनोद उन से मेरी बहुत लंडी वारताइं हुई है उनका ये कहना है कि जड़ी बूटियां है आयरवेद की जिनको हम तीन चार खुरा खिलाते हैं किसी भी गाय और भैस को सारे शरीर का जहर उनका निकल जाता है और जो गाय वें सीन तीन चार चार साल से मा नहीं बनी है वो पहली बार में ही मा बन जाती है और मा बनते ही उसकी कीमत बढ़ जाती है फिर कोई किसान उसको कसाई को बेचने की सोचता भी नहीं है वो घर में ही उसको बांद के रख लेता है तो बाँचपन की समस्या का भी समाधान होता है तो खेत में हम डालें गोबर और मूत्र और मिट्ती को बनाएं शुद्ध और पवित्र और उसमें से जो उत्पादन है वो हम भी खाएं हमारे पशुओं को खिलाएं हम भी स्वस्थ बने हमारे पशू भी स्वस्थ बने आप सोचें आपको निरापत भोजन मिलने लगे सजीव भोजन मिलने लगे स्वस्थ भोजन मिलने लगे जहरमुक्त भोजन मिलने लगे तो आपके शरीर का कैंसर, डाइबिटीज, हाईपरटेंशन खतम होता है देश की खतरनाक बीमारियां कम होती है उन बीमारियों के लिए खर्च होने वाला साथ लाग करोड रुपए बचता है और वो साथ लाग करोड रुपए अगर देश के उत्पादन के और विकास के काम में लगा दिया जाएं तो देश की गरीबी भुकमरी बेकारी तीन चार साल में ही मिटती है तो रास्ता अब एक ही है कि हम हमारे खेतों में जहर और विज़ डालना बन करें गोबर गोब मूतर डाले अब आप एक सवाल अक्सर मन में आता है और किसान मुझे कैसे रहते हैं वो ये कि क्या गोबर और मूतर से उत्पादन उतना ही होता है जितना यूरिया डियेपी से होता है मैं आपको इस बात को विनमरता पूरवक कहरा हूँ कि गोबर और मूतर से उत्पादन जादा होता है यूरिया डियेपी की तुलना में और दुनिया भर में ये परिक्षन हो गए है मैं आपको भारत के ही बारे में जानकरी देता हूँ भारत में हैजराबाद में एक संस्था है सब्सेनेबल एग्रिकल्चर के लिए काम करती है सतत्क्रशी उसको हिंदी में कहते है इस संस्था के द्वारा 20 लाक एकर जमीन में पिछले कई वर्षों से गोबर और मूतर की खेती की जा रही है और उनका कहना है कि उत्पादन लगातार बढ़ रहा है 10, 12, 15, 20 प्रतिशत से लेकर 200 प्रतिशत तक उत्पादन बढ़ा है किसानों का गोबर और मूतर की खेती में इतनी ताकत है मैं आपको किसान भाई बहन है अगर आप तो एक छोटी सी बात समझाना चाहता हूँ वो यह कि पौधे को बढ़ा होने के लिए और पौधे पर अच्छा फल लगने के लिए सबसे ज़्यादा काम में अगर कोई चीज आती है ना तो वो सूरिका प्रकाश है सूरिका प्रकाश भरपूर मातरा में जिस पौधे को मिलेगा उस पौधे की बड़त माने ग्रोथ सबसे अच्छी होगी, उसका फल भी सबसे अच्छा होगा जमीन से मिलने वाले जो सुख्षबु पोशक तब्तों हैं, जिनको हम माइक्रो न्यूट्रियंट्स कहते हैं अंग्रेजी में जैसे कुछ मैक्रो न्यूट्रियंट्स होते हैं, कुछ माइक्रो न्यूट्रियंट्स होते हैं अ सूप्षब बाकि जितने भी रसाइन जिनकी संख्या बारे जो बहुत सुक्षम मातरा में इस्तेमाल होते हैं जैसे कॉपर है जैसे कोबॉल्ट है जैसे मेगनीज है ये बहुत सुक्ष मात्रा में जिनको माइक्रो नीट्रियंट कहते हैं ये कुल मिलाकर अठा रहे हैं इनकी सबसे ज़्यादा उपलब्दता अगर कहीं पर है तो वो पशुओं के गोबर और मूत्र में ही है और उसके बाद भगवान की बनाई गई मिट्टी में है और कहीं भी नहीं है आप जानते हैं यूरिया डिये पी सुपर फॉसुएट में तो तीन ही मैकरो नीट्रियंट हैं नाइटरोजन है फॉसफुरस है पुटाश है बाकी तो उसमें कुछ है ही नहीं बाकी чहिए तो गोबर की तरफ ही लौतना पड़ेगा मूत्र की तरफ ही लौटना पड़ेग केलशियम तो है नहीं यूरिया में, मेगनीशियम तो है नहीं यूरिया में, मेगनीज तो है नहीं यूरिया में, कोबल्ट तो है नहीं यूरिया में, कौपर तो है नहीं यूरिया में और ये सब चाहिए मिट्टी को और पौधे को तो यूरिया से तो मिलेगा नहीं बी-ए-पी में भी नहीं मिलेगा सुपर-फॉस्ट में भी नहीं मिलेगा उसमें तो तीन ही केमिकल मिलने वाले हैं और खेत की मिट्टी को चाहिए 18 तरह के केमिकल वो तो मिलेंगे गोवर और मूतर से ही क्योंकि गोवर और मूतर में ये भरपूर मात्रा में उपलब्द है तो आप गोवर और मूतर की खेती करें तो भूमी को सुख्ष मुपोशक तब भरपूर मिलेंगे जिससे भूमी की उरवरक शक्ती बढ़ेगी और भूमी की उर्परक शक्ती बढ़ेगी तो उत्पादन की दर बढ़ेगी आपको फसल अच्छी मिलेगी उत्पादन जादा मिलेगा बहतर मिलेगा और जो उत्पादन आपको मिलेगा उसको बाजार में जब आप बेचेंगे तो उसका मूल भी भरपूर मिलेगा कीमत भी आप मुंबई में कभी जाओ जब आम का सीजन आता है तो मुंबई के बाजार में मैंने खूब देखा है यूरिया डियेपी का आम खरीदो हापुस, अलफेंजो तो आराम से मिल जाता है एक पेटी 200, 200, 300 रुपए का और वही हापुस और अलफेंजो खरीदो गोवर और मुतर वाला तो एक पेटी मिलता है 700 रुपए का, 800 रुपए का, 900 रुपए का इस बार मैंने एक हापुस आम की कीमत मुंबई के बजार में पता की थी 65 रुपए क्योंकि उसका एक ही क्वालिटी था वो गोवर और मुतर से पैदा किया हुआ है और उसी के बरावर में 15 रुपए का दूसरा वैसा ही हापुस आम था लेकिन उसकी क्वालिटी थी के वो जहर के द्वारा उत्पादित किया हुआ है मतलब सीधा सा ये है कि अगर गोवर मुतर से खेती आप करते है तो उसके उत्पादन को भी बाजार में चार पांच गुनी कीमत आराम से मिलती है भिंडी 40 रुपए किलो बिकती है जो गोवर मुतर से पैदा होती है और जो यूरिया डियेपी वाली भिंडी है उसको 15-20 रुपए में भी कोई नहीं पूछता है तमाटर का भाव, बेंगन का भाव, आलू का भाव सब ज़्यादा है जो गोवर मुतर से पैदा है गोवर मुतर से पैदा किया हुआ गेहु 21 रुपए, 25 रुपए, 27 रुपए, 30 रुपए किलो आराम से बिकता है और यूरिया डियेपी का गेहु 10-11 रुपए किलो में कोई खरीदने को तयार नहीं होता तो हर वस्तु जो हम पैदा करेंगे गोवर मुतर से उसका भाव अच्छा है उसका उत्पादन भी अच्छा मिलेगा कौालिटी भी बढ़ेगी, जमीन सुदरेगी फसल का उत्पादन सुदरेगा आप खाएंगे तो आपका शरीर सुदरेगा दूसरे खाएंगे तो उनका शरीर सुदरेगा सब तरफ से देश के लिए अच्छा है गोवर गोमूतर की विश्मुक्त खेती करना तो मैं आपसे निवेदन करता हूँ सभी किसान भाईयों से कि जल्दी से जल्दी वो अपने खेत को विश्मुक्त बनाए और गोवर गोमूतर को खेत में लाए अब आप ये पूछेंगे कि जरा मात्रा बता दो गोवर कितना डालना, मूतर कितना डालना, खेत में कब कब डालना, किस फसल में कितना डालना ये तक्नीकी सवाल अक्सर हमारे सामने आ जाता है तो मैं एक सरल सूतर बताता हूँ जिसको भारत में पिछले 12-15 वर्षों में हजारों किसानों ने अपनाया है और बहुत लाब उनको हुआ है किसी भी एक एकड़ खेत में आप चाहें तो इस सूतर को लिख लीजिए क्योंकि किसानों को जब भी आप ये समझाएंगे कि गोवर को मूतर की खेती करो तो वो एक ही प्रशन करेंगे हमको तो मालूमी नहीं है गोवर कितना मिलाना मूतर कितना मिलाना क्या क्या उसमें डालना कितनी कितनी बार डालना तो ये आप लिख लेंगे तो आपको लाब होगा और बता सकींगे आप किसानों को तो उनको और ज़्यादा लाब होगा एक एकड़ खेत के लिए किसी भी फसल में एक एकड़ खेत के लिए फसल कोई भी हो, गेहों की हो, दान की हो, गन्य की हो, मुन्फली की हो, या तो सबजियों की फसल हो, कोई भी फसल हो, एक एकड़ खेत के लिए, एक बार में पंद्रे किलो गोबर लगता है और ये गोबर किसी भी जानवर का हो, बड़े जानवर का हो, गाय का हो, या तो बैल का हो, या तो भेंस का हो, बड़े जानवर हमारे गाउं में ये तीन ही है, गाय, बैल, भेंस, तो या तो गाय का, या तो भेंस का 15 किलो गोबर, और उसमें मिला ये 15 लीटर मूत्र, उसी ज जानवर का गाय का या तो बहल का या तो भैस का 15 किलो गोवर 15 किलो मूत्र दोनों मिला लीजे प्लास्टिक के एक ड्रम में और मिलाकर इसमें एक किलो गुड़ डाल दीजे गुड़ और गुड़ ऐसा डालिए जो हम नहीं खा सकते जानवर भी नहीं खा सकते खराब हो जाता जिस गुड को कोई नहीं खाता जिसमें बद्बू आने लगती है जो पानी की तरह से फैल जाता है बेकार समझ के हम जिसको फेक देते हैं वो गुड खाद बनाने में सबसे अच्छा काम आता है तो एक किलो गुड पंद्र किलो गोवर पंद्र लीटर मूत्र फिर इसमें एक किलो डाली है दाल का आता उड़त की डाल है तो सबसे अच्छा मूं की डाल हो सकती है मसूर की डाल हो सकती है अरेर की डाल हो सकती है चने की डाल हो सकती है खेसारी की डाल हो सकती है सोयाबीन की दाल हो सकती है, कोई भी दाल, एक किलो दाल का आटा, दाल को पीस कर उसका पाउडर या आटा, और अंत में एक किलो मिट्टी, मिट्टी डालनी है, एक ऐसे पेड़ के नीचे से उखाड कर, जो पेड़ बहुत साल पुराना आपके गाउं में लगा हुआ है, पीपल का पेड हो, बरगत का पेड़ हो, आम का पेड़ हो, पुराना पेड़ हो, दस साल, बीस साल, पचीस साल, पचास साल पुराना, उस खेड के नीचे से एक किलो मिट्टी खोद कर इसमें डालना, तो पंद्रे किलो गोबर, पंद्रे लीटर मूत्र, एक किलो गुड, एक किलो दाल का और एक किलो पुराने पेड़ के नीचे की मिठी ये पाँच वस्तुओं को प्लास्टिक एक ड्रम में मिला देना डंडे से मिला देना चाहे हाथ से मिला देना कोई फरक नहीं पड़ता मिलाने के बाद इसको 15 दिन तक रखना इसमें 15 दिन तक एक ही काम करना सुबह और शाम इसको गुमाते रहना 15 दिन तक इसको ऐसे ही रख देना ड्रम में मिला के और डंडे से सुबह शाम गुमाते रहना 15 दिन में ये खाद बनकर तयार हो जाएगा फिर इस खाद में लगबख 1.500 से 200 लीटर पानी मिलाना कम से कम 1.500 लीटर अधिक से अधिक 200 लीटर और अधिक से अधिक सीधे ही लिख लीजे 200 लीटर पानी मिला कर अब ये जो घोल तयार हो गया है ये एक एकड खिट के लिए परियाप्त खाद है एक एकड खिट के लिए अगर दो एकड खिट है then तो ये सबी मात्राओं को दो गुना कर दीजे। तीन एकड़ खेत है तो सबी मात्राओं को तीन गुना कर दीजे। एकड़ के हिसाब से आप इसको बढ़ते जाएए। अब इसको खेत में डालना कैसे है। अगर खेत खाली है, कोई फसल खेत में नहीं है, अगर नौजल नगा हुआ तो उसमें ये फस जाएगा तो नौजल निकाल के छुड़क सकते हैं तो खाली खेत में मिट्टी पे छुड़कना है और फसल अगर खेत में खड़ी हुई है तो जब फसल में पानी लगाएंगे तो पानी के साथ इसको मिला देना है माली जे आपके खेत में फसल लगी है और पानी के लिए नाली आपने बना रखी है उस नाली के मुहाने पर कोई बैट जाएगा और डबे से इसको पानी में डालता जाएगा पानी के साथ ये पूरे खेत में चला जाएगा एक एकड़ खेत के लिए ये खाद परियाप्त है और इसको आप हर 21 दिन में दुबारा से डाल सकते हैं आज आपने डाला तो 21 दिन बार फिर डाल सकते हैं फिर 20 दिन बार डाल सकते हैं फिर 20 दिन बार डाल सकते हैं मतलब इसका है कि तीन महीने की फसल है तो कम से कम चार से पांच बार डाल दीजे, चार महीने की फसल है तो पांच से छे बार इसको डाल दीजे, छे महीने की फसल है तो साथ-ाथ बार डाल दीजे, साल बर की फसल है, जैसे आप गन्ना लेते हैं, उस लेते हैं, तो उसमें किस दिन में डालते जाना तो ये खाद से आप किसी भी फसल को भरपूर उत्पादन ले सकते हैं ये हूँ धान, चना, चावल, डाल, गन्ना, मुंफली, सब्जियां सब तरह की फसलों में ये डाल कर देखा गया है इसके बहुत अच्छे और बहुत अद्गुत परिणाम है जब आप ये गोबर मुत्र का खाद डालेंगे तो खेत में विश्ख कम हो जाएगा, तो जन्तु नाASHक डालना और कम हो जाएगा, कीत नाशक डलना और कम हो जाएगा यूरिया डियेपी का असर जैसे जैसे मिट्टी से कम होता जाएगा बाहर से आने वाले कीट और जन्तू भी आपके खेत में कम होते जाएगे तो जन्तू नाशक और कीट नाशक डालने का खर्च भी अपने आप दीरे-दीरे कम होता जाएगा और लगातर तीन चार साल आपने ये खाद बना कर डाल दिया तो लगबग तै मानिए आपके खेत में कोई भी जहरी लाकीट और जन्तू आएगा नहीं तो इसको मारने के लिए दवा डालने की जरूरत और गरज भी नहीं पड़ेगी तो बीस प्रतिशत वो जो फाल्तू खर्चा था वो भी बच जाएगा मानिए खेती का असी प्रतिशत खर्चा आपका बच जाएगा दूसरी बात इस खाद के बारे में कि ये सबी फसल के लिए है कोई भी फसल रवी की हो, खरीब की हो, जायत की हो हमारे याँ फसल चक्र में तीन मुखे फसले है रवी खरीब जाए तीनों तरह की फसलों में ये काम आता है इसलिए इस फॉर्मूले में ज़्यादा कोई जटिलता नहीं है बहुत सरहल है बहुत आसान है और जानवर जो गोबर दे रहा है मूत्र दे रहा है वो आसानी से किसी भी गाउं में मिल जाते है बहले वो दूद ना दे लेकिन गोबर और मूत्र तो दे ही दे रहे है उनको इकठा करने की बात है गोबर इकठा करना तो बहुत आसान है जानवरों का मूत्र इकठा करना भी आसान है जब भी जानवर मूत्र देते हैं आप ऐसा करिए उनको बांधने का जो इस्थाने जानवरों का वो थोड़ा मिट्टी से और इट से थोड़ा पक्का बना दीजे सीमेंट कर दीजे या पत्थर लगा दीजे और उस इस्थान को थोड़ा ढाल दे दीजे फिर उसमें एक नाली बना दीजे और बीच में खड़ा डाल दीजे तो जो भी मूत्र करेंगे जानवर वो सब नाली में आ जाएगा खड़े में एक अथा हो जाएगा अब जानवरों के मूत्र की एक विशेष्टा है कि इसकी कोई एक्सपाइरी डेट नहीं है उसमें भी दिन पड़ा रहे खड़े में वो खराब बिल्कुल नहीं होता इसलिए आप बिल्कुल निर्दवन्द तरीके से इसका इस्तेमाल करिए मन में कोई दवन्द मतलाईए कि ये पुराना हो गया कि ये नया हो गया हमने तो ये अनुवब पाया है कि जितना पुराना जानवरों का मूत होता जाता है क्वालिटी उतनी ही अच्छी उसकी होती जाती है और ये जितने भी मल्टिनेशनल विदेशी कंपनियों के कीट नाशक जनतुनाशक है सबकी एक्सपाइरी डेट है आप जान लीजे और उसके बाद भी कीड़े मरते नहीं है और किसान उसको कई बार चक्छ कर देखते हैं कि नकली तो नहीं है किसान मर जाते हैं कीड़े नहीं मरते हैं उससे तो मल्टिनेशनल के कीटनाशक लेने से अच्छा है कि गाये के मूतर भेस के मुत्र बेल के मुत्र का उप्योग करना तो इसको खाद में इस्तेमाल करिए ये एक तरीका है हर 21 दिन पर इस्तेमाल करिए हर फसल में इस्तेमाल करिए लगातार तीन साल इस्तेमाल करने के बाद से किसी विदेशी कंपनी का 15,000 रुपई लीटर का कीट नाशक लाने से अच्छा है इन जानवरों के मूत्र से ही कीट नाशक बना लेना तो अगर जरूरत पड़े कभी किसी फसल में आपको कीट लग गया कोई जन्तू लग गया उसको खतम करना है उसको मारना है तो उसके ल करना है तो बीस लीटर जानवरों का मूत्र चाहिए चाहे तो गाय का चाहे तो बैल का चाहे तो भैस का बीस लीटर बीस लीटर मूत्र में लगबग लगबग धाई किलो आदा किलो प्लस माइनस हो सकता है धाई किलो से तीन किलो हो सकता है धाई किलो का दो किलो भी हो सकता तो आदा किलो प्लस माइनस रखके बोल रहा हूं लगबग धाई किलो दो किलो पांसो ग्राम नीम की पत्ती को पीस कर उसकी चटनी मिलाईए 20 लीटर मूत्र में नीम के पत्ते से भी अच्छा होता है नीम की निमबॉली की चटनी आप जानते है नीम पर एक फल लगता है निमबॉली जैसा वो अगर मिल जाए तो धाई किलो निमबॉली की चटनी वो ही 20 लीटर मूत्र में मिलाना है नहीं तो धाई किलो नीम के पत्ते की चटनी इसी तरह नहीं जहां धतूरा नहीं होता तो धतूरे के पत्ते की चट्नी सीसरा एक पेड़ होता है जिसको आकड़ा कहते हैं आक भी कहते हैं कई लोग आकड़ा भी कहते हैं अर्कमदार कहते हैं उसको आयरुवेद में तो अर्कमदार आकड़ा आक इसके भी पत्ते लगबग धाई कि इसकी चटनी और इसके बाद चौथा एक पेड़ है जिसको बेल पत्री कहते हैं जिसके पत्ते शंकर वगवान के ऊपर आप सब चढ़ाते हैं बेल पत्री बेल पत्र बिल वो पत्र भी कहते हैं कुछ लोग उसको तो बेल पत्री बिल वो पत्र के धाई किलो पत्ते की चटनी और महाराश्रु में तो बहुत बड़ी मात्रा में होता है सीता फल हमारे उत्तर भारत में उसको शरीफा कहते हैं महाराश्रु में सीता फल और कई जगे सीता फल कहते हैं तो सीता फल के पत्ते की चटनी डाई किलो अगर आडू के पत्ते मिल जाएं वो भी ढ़ाई किलो लगबग परम पुझनी स्वामी जी कह रहे हैं कि आडू के पत्ते में कीट को मारने की या खतम करने की सबसे ज़ादा शक्ती है उसका रस पढ़ते ही कीट मरते हैं तो आडू के पत्ते अगर मिल जाएं तो और भी अच्छा है तो ये पाँच्छे तरे के पेड़ों के पत्ते आप ले लो धाईडाई किलो इनको पीस कर 20 लीटर जानवरों के मूत्र में डाल कर उबालना है गरम करना है और इसमें थोड़ा उबालते समय आधा किलो से 750 ग्राम तक संबाकू का पाउडर और डाल देना संबाकू का पाउडर आधा किलो कम से कम साड़े 700 ग्राम अधिक से दिक ये डाल कर उबाल लेना है उबाल कर इसको ठंडा कर लेना है और ठंडा करके इसको आप बोतलों में भरके रख लीजे ये कभी भी खराब नहीं होता ये कीट नाशक तैयार हो गया अब इसको डालना कैसे है, इस्प्रे कैसे करना है जितना कीट नाशक लेंगे उसका 20 गुना पानी अगर एक लीटर कीट नाशक लिया तो 20 लीटर पानी दस लीटर कीट नाशक लिया तो 200 लीटर पानी जितना कीट नाशक आपका तैयार हो गया उसको अंतादा लगा लिजे आप जितनी उसकी मात्रा तैयार हो गई उसका 20 गुना पानी उसमें मिला दीजे मिलाकर इसको आप खेत में छुड़क सकते हैं किसी भी फसल पर और इसको छुड़कने का परिनाम ये है कि दो से तीन दिन के अंदर लगबग अरतालीस से बहत्र घंटे के अंदर जिस फसल पर आपने इस्प्रे किया उस पर कीट और जन्तू आपको दिखाई नहीं देंगे कीड़े और जन्तू सब पूरी तरह से दो तीन दिन में ही खतम हो जाते हैं समाप्त हो जाते हैं इतना प्रभावशाली ये कीट नाशक बनके तैयार होता है ये बड़ी बड़ी विदेशी कंपणियों के कीट नाशक से सैकड़ों गुना ज़्यादा ताकतवर है और एकदम फोकटका है बनाने में कोई खर्चा नहीं है जानवरों का मूत्र मुफट में मिल जाता है आपको नीम के पत्ते मुफट में मिल जाएंगे आपकड़ा के पत्ते मुफट में मिल जाएंगे आडू के पत्ते सब तरह के पत्ते मुफट में हर गाओं में उपलब दें तो ये आप कीट नाशक के रूप में जनत नाशक के रूप में इसको इसको इस्तेमाल करिए और तीसरी एक जानकरी और देना चाहता हूँ, अच्छी उत्पादन और फसल लेने के लिए, जो बीज आप खेत में डालते हैं, उस बीज को पहले संसकारित करिए, फिर मिट्टी में डालिए, बीज संसकार करने के लिए, एक छोटा सा सूत्र और बताना चाहता हूँ, जिस किलो बीज के अनुसार ये सूत्र में बता रहा हूँ, अगर दो किलो हो तो सब चीजों को दुगना कर लीजेगा, एक किलो जानवरों का गोवर ले लीजे, किसी भी जानवर का हो, गाय का, बहल का, बहल का, एक किलो गोवर ले लीजे, और उसी जानवर का एक किलो मूत्र को आपस में मिला दीजे फिर इसमें 100 ग्राम कलई चूना मिलाना है कलई चूना आप समझते हैं जिससे पुताई करते चूने का पत्थर बजार में आता है 100 ग्राम का पत्थर खरीदेंगे 10-15 पैसे में मिल जाएगा उस चूने के पत्थर को एक दिन पहले पानी में डाल एक लीटर मूत्र वाले पात्र में डाल दीजे तो गोवर मूत्र और 100 ग्राम कलई चूने में जितना पानी तयार हुआ वो सम मिला दीजे और अच्छे से घोल कर इसमें बीज को डाल दीजे गेउं का बीज हो या तो मक्की का हो या तो सबजियों का कोई भी बीज को डाल दीजे एक किलो बीज इसमें आराम से भीग जाता वैसे अगर आप थोड़ा पानी डाल देंगे तो दो किलो तक बीज भीग जाए बीज को इसमें दो तीन घंटे से लेकर छे साथ गंटे तक डाल के रखिए रात में डाल दीजे सुबह हो गई तो बीज को निकाल लीजे निकाल कर इस बीज को च्छाओं में सुखा दीजे और च्छाओं में सुखाने के बाद ये बीज को आप खेत की मिट्टी में लगा दीजे तो ये बीज जो लगेगा मिट्टी में यह संसकारित हो गया अब, अब इस संसकारित बीच के दो फायदे हैं, एक तो फसल का उत्पादन अच्छा मिलेगा और इस फसल पर जल्दी कोई कीट नहीं लगेगा, जल्दी कोई कीड़ा इस खेत की फसल पर आएगा नहीं, तो कीट नाशक जन्तुनाशक से आपको मुक्त मिल गई और फसल का उत्पादन भी अच्छा हो गया, तो बीच संसकार करने का एक सूत्र है, कीट नाशक बनाने का एक सूत्र है, और खाद बनाने का एक सूत्र है, इन तीन सूत्रों का भरपूर प्रयोग आप अपने खेत में करिए, और अपने किसान मित्रों को, किसान भ कर में आपने ये करके देखा इसका परिणाम अगर अच्छा आया तो अगले वर्ष आप पूरे खेत में करिए और ज्यादा अच्छा परिणाम आया तो पूरे गाउं के खेत में करा दीजे इसको फिर पूरे जिले के खेतों में करा दीजे जैसे आप गाउं गाउं जाकर य चुरू कर दीजे गोबर गोमुत्र की खाद का तो यो प्राणायाम से तो शरीर दुरूस्त हो जाएगा और ये गोबर गोमुत्र की खाद से उनका खेत अच्छा हो जाएगा मिट्टी अच्छी हो जाएगी तो सोने में सुहागे की इस्ति बन जाएगी माने इदर शरीर स्वस्थ हुआ, उदर मिट्टी स्वस्थ हुई उसमें से पैदा हुआ अनाज स्वस्थ मिला उसमें से पैदा सबजियां स्वस्थ मिली उसमें से घास चारा अच्छा पैदा हुआ गास चारा जानवर खाएंगे दूद बढ़ेगा और उनकी बीमारियां कम होंगी हम स्वस्त बोजन खाएंगे हमारी बीमारियां कम होंगी डॉक्टरों का खर्चा बचेगा तो सारे जड़ मूल से विवस्था का परिवर्तन शुरू हो जाएगा और मेरा ये मानना है कि अगर एक गाउं में एक किसान भाई ने भी ये कर लिया तो एक साल के अंदर पूरा गाउं इसको कर लेगा इसकी पूरी गारंटी है क्योंकि भारत के किसान इतने होश्यार हैं इतने अकल वाले हैं कि अच्छी चीज़ देखते हैं तो उसका पालन करने में वो बिलकुल देरी नहीं करते और किसान भाईयों को एक बात बताईए जो उनके दिमाग से भ्रहम निकालना है भारत के आदुनिक क्रशी वग्यानिकों ने एक भ्रहम किसानों के मन में डाल दिया है वो भ्रहम आप निकालिये किसानों को ये समझाइए कि फसल का अच्छे से अच्छा उत्पादन सूरज की पढ़ने वाली धूप से तय होता है ना किसी दूसरी चीज से जिस पौधे को धूप जितनी अच्छी मिलेगी जिस पौधे को पानी जितना स्वक्ष और साफ मिलेगा जिस पौधे को हवा जितनी अच्छी मिलेगी उसका उत्पादन उतना अच्छा होगा दूसरा मिट्टी मैंसे पौधा जो लेता है सुक्ष्म पोशक तत्तों को वो कुल मात्रा का 5 प्रतिशत से जादा नहीं होता मात्र 5 प्रतिशत ही पौधा मिट्टी से लेता है 95 प्रतिशत पौधा सूरे से हवा से और पानी से लेता है इसलिए किसानों को ये समझाईए कि सूरज की धूप पौधे को ज़्यादा से ज़्यादा मिले इस पर वो ध्यान दे ना कि खेत की मिट्टी मैंसे सुक्ष्म पोशक तब तो ज़्यादा मिले मिट्टी से तो पांची प्रतिशत लेना है इससे ज़्यादा वो लेगाने और एक बात आप किसान भाईयों को बताईए कि और अच्छा उत्पादन अगर लेना है अपने खेत में ये तो एक तरीका हुआ उत्पादन लेने का घर्चा कम करना उत्पादन ज़्यादा लेना इससे भी अच्छा उत्पादन अगर खेत में से लेना है तो किसान भाईयों को कहिए कि एक फसल के साथ दूसरी फसल जरूर करें दूसरी फसल के साथ तीसरी फसल करें तीसरी के साथ चौथी करें माने जिसको हम लोग मिक्स क्रॉप कहते हैं न कई फसले एक साथ करना ये सबसे ज़्यादा उत्पादन लेने का अच्छा तरीका है जैसे मैं आपको महराश्र के हिसाब से बताना चाहता हूँ कपास महराश्र में बहुत होता है तो किसानों को कहिए कि कपास के साथ तूर की खेती जरूर करें दोनों का उत्पादन बढ़ता है तूर का भी उत्पादन बढ़ेगा कपास का भी बढ़ेगा कारण क्या है कपास मिट्टी में से जिस सुक्ष्म पोशक तब्तो को ज़्यादा लेता है तूर उसी सूक्षुम पोशक तब तो को मिट्टी को ज्यादा देती है कपास की अच्छी फसल ओने के लिए नाइट्रोजन ज्यादा चाहिए और तूर का जो जड़ होता है वो सबसे ज्यादा नाइट्रोजन फिक्स करता है मिट्टी में तो तूर को कपास के साथ लेना शुरू करें, दोनों का उत्पादन बढ़ेगा, इसी तरह से गेहूं के साथ ऐसी दूसरी कई सारी फसले हैं, जो हमारे किसान कर सकते हैं, जैसे गेहूं के साथ सरसों बहुत अच्छे से होता है, सरसों का भी उत्पादन जादा मिलता है, गे तेरे से जादा ये बात तो किसान जानते हैं, सेकड़ों साल से वो खेती कर रहे हैं, उनको कहिए कि पचास साल पहले आप जो जो फत्मे एक दूसरे के साथ मिक्स करके करते थे, वो सब शुरू कर दीजिए, तो सबसे जादा उत्पादन उसी में मिलता है, और मिट्टी का सबसे जादा उसी में होता है, मैंने यहां उत्तरा खंड में देखा है, और हिमाचल में देखा है, बहुत सारे किसान भाई एक साथ एक ही खेत में साथ फसल लगाते हैं, साथ साथ फसल लगाते हैं, और हर फसल जादा होती हैं उनकी, और ये काम वो सेकड़ों साल से करते चले आ रहा है तो इसी तरह के किसान भाई हमारे पूरे भारत देश में एक साथ कई फसलें लगाएंगे अपने खेत में तो उससे उनको बहुत लाब होने वाला है और एक ब्रहम हमारे किसानों का दूर हो जाए तो बहुत ही अच्छा है किसानों को निवेदन ये करना है कि ये गोबर गोमूत्र का जो खाद हम खेत में डालेंगे इस खाद की मदद से पानी बहुत कम खेत को लगता है मैं एक उधारन से समझाता हूं अगर यूरिया डिये पी से गेहु की खेती करें तो कम से कम पूरी खेती को करने में 5-6 बार पानी देना पड़ता है लेकिन गो और ये बात ध्यान देने की है कि गोबर गोमूत्र का उपयोग करके जब आप खेती कर रहे हैं तो खेत में आपको हमेशा पानी भरा रहे, इसकी कोई जरूरत नहीं है, मिट्ती खाली खाली गीली होती रहे, मिट्ती में खाली नमी बनी रहे, अगर इतने ही पानी का आप करके रखने की जरूरती नहीं है, थोड़ा सा पानी जो मिट्टी को भिगा दे इतना ही फसल के लिए परियाप्त है, तो हमने देखा है कि गोबर गोमूत्र की खेती करने में 80 प्रतिशत खर्चा तो खाद और कीट नाशक का बच गया, करीब करीब 50-60 प्रतिशत खर्चा पानी का बच गया, और इस गोबर गोमूत्र की खेती में बहुत कम मात्रा में खर्पतवार होती है, तो खर्पतवार निकालने का खर्चा भी बच गया, माने किसान की जिन्दगी का लगबग 90 प्रतिशत खर्चा बचता है, 10 प्रतिशत खर्चे में ही खेती हो जाती है, औ और मैं आपको गनित से ये बताना चाहता हूँ कि कोई भी किसान भाई गोबर गोमुत्र की खेती अगर करेंगे अपने खेत में तो सौ रुपए आप लागत में लगाएंगे तो हजार रुपए का उत्पादन आपको मिल जाएगा। जहर मुक्त खेती है इसमें 900 प्रतिशत मुनाफ़ा बहुत आराम से होता है जो दुनिया के किसी भी दूसरे धंदे में इमांदारी से नहीं हो सकता। आप कोई भी व्यापार करें किसी भी व्यापार में इमांदारी से 900 प्रतिशत मुनाफ़ा आप नहीं कमा सकते हैं। खेती और खेती मात्रे कैसा व्यवसाय है जिसमें गोबर गोमुत्र का उप्योग करके जानवरों के मुत्र का उप्योग करके जानवरों के मल का उप्योग करके आप 900 प्रतिशत मुनाफ़ा कमा सकते हैं। और ये मुनाफ़ा पूरे देश में tax free है इस पर कोई income tax नहीं है तो सरकार का जगड़ा और जंजट भी नहीं है मैं तो आप सब लोगों को एक विंती ये करूँगा कि अगर आपके घर में थोड़ा भी पैसा है अत्रिक्त रूप से थोड़ा भी पैसा अत्रिक्त रूप से ह बले आपने गहने खरीद के रखे हो बले किसी कंपनी के शेयर खरीद के रखे हो बले आपने बॉंड्स में पैसा लगा रखा हो वो सब निकाल लीजिए जितना जल्दी हो खेत खरीद लीजिए एक एकड ले लीजिए दो एकड ले लीजिए पांक एकड ले लीजिए और गोबर गोमुत्र की खेती पर आ जाएए, भविश्य आपका ही है, क्योंकि आने वाले समय में हजारों आरों के केंद्र खुलेंगे, वहां गोबर गोमुत्र का गेहूं, चावल, चना, दाल, सबजियां उपलब्द होंगी, तो ये केंद्र तो खुल जाएंगे बहुत उत्पादन आप करें, विक्री पतंजली योग पीठ या भारस वाइमान की तरफ से हो, तो उत्पादत और विक्रेता दोनों एक दूसरे के बंदन में ऐसे बंदें, कि दुनिया की कोई ताकत हमें न तोड़ सके, और हम जो विश्य विजय के अभ्यान पर निकले हैं, एक आखरी बात कहना चाहता हूँ वो ये, कि भारत में आजादी की लड़ाई जब हुई, तो इस आजादी की लड़ाई में आपको शायद ये जानकारी है, कि सबसे ज़्यादा किसानों ने भाग लिया था, 1857 की क्रांती रही हो, 1905 का स्वदेशी अंदोलन रहा हो, 1942 का भारत छोड़ो आंदोलन रहा हो, या 19 McCarthy का नमक सत्याग्रे रहा हो, जितने भी आंदोलन भारत में हुए, सब में किसानों ने आगे वानी की, माने वो अग्वाई में थे, माने वो लीडर्शिप में थे, और सभी आंदोलनों को सबसे ज़्यादा आर्थिक मदद किसानों क की तरफ से हुई दूसरे नंबर पर व्यापारियों ने मदद की उद्योग पतियों ने मदद की तो किसानों ने कारीगरों ने और व्यापारियों ने मदद की तो सारे देश में सेक्डों करोर रुपए खर्च करके आंदोलन हुआ आजदी के आंदोलन के बारे में एक अनु लिए उन्होंने दिया किसानों के पास पैसा कहां से आया उस समय खेती में उत्पादन बहुत अच्छा था अंग्रेजियों के आंकड़े बताते हैं कि सन 1840 तक इस देश में एक एकड़ खेत में 56 कुइंटल धान पैदा होता था पश्यम महराश्य के दस्तावेज हैं कोलापूर सांगली सतारा के आसपास के इलाके में 1840 में एक एकड़ में 120 मीटरिक तन उस उत्पन्न होता था पश्रिम महराश्र के आंकड़े हैं पुराने दस्तावेज बताते हैं अविलेखागार में आर्काइव्स में हो बताते हैं कि एक एकड़ में 12-15 कुंटल कपास आराम से उत्पन होती थी अब 56 कुंटल धान 120 मीटरिक तन गन्य का उत्पादन उसका उत्पादन 12-15 कुंटल कपास भरपूर उत्पादन होता था किसानों की खेत में और उस उत्पादन का कारणी ये था कि किसान सबसे ज़्यादा गोबर और मूतर से खेती करते थे जानवरों के मूतर और गोबर का इस्तेमाल करते थे तो गोबर गोमुत्र की खेती करके उस जमाने के किसान सबसे ज़्यादा श्रीमंत थे इसलिए हमारे देश में ये कहा जाता था उत्तम खेती, मद्यमबान, करे चाकरी, कुकर निदान उत्पादन भरपूर था, आमंदनी भरपूर थी और जिनके पास आमंदनी बहुत होती है, वही दान कर सकते है बिकारी क्या दान करेगा, उसके पास तो खुदी नहीं होता खाने को तो आज़ादी की लड़ाई के लिए सबसे ज़्यादा दान किसानों ने दिया ये बात अंग्रेजों को समझ में आई थी अब ये साज़िश हमारे समझ में आ गई है, अब इस साज़िश को खतम करना है इस साज़िश को बेकार करना है, इस साज़िश को पूरी तरह से प्रभावहीन करना है तो उसका एकी तरीका है कि किसानों को वापस उस खेती पर लाया जाए जिस खेती को करके वो हजारों साल दुनिया में सबसे ज़्यादा समर्दशाली थे और वो खेती यही है गोबर गोमुत्र की खेती विश्मुक्त खेती जहर्मुक्त खेती तो किसान भाईयों को तो इस तरफ आना ही पड़ेगा आप उत्पादन करें बाजार में उसको बेचने के लिए तंत्र तयार हो रहा है आपका उत्पादन और हमारा विक्री का तंत्र ये दोनों मिलेगा तो पूरे देश में ऐसी जवर्जस्त करंती आएगी कि सारे किसान तो आर्थिक रूप से स्वावलंबी हो जाएंगे स्वयंपूर हो जाएंगे समर्द शाली हो जाएंगे और जो खाने वाले हैं क्रेता जो खरीदने वाले ग्राहक हैं वो शुद्ध अनाज खाकर स्वस्थ हो जाएंगे उनकी ताकत बढ़ेगी और वो ताकत बढ़ाकर देश की व्यवस्था परिवतन के काम में और ज्यादा अपना अविक्रम दिखा पाएंगे अपना पुरुशार्थ सिद्ध कर पाएंगे तो सबके भले में सबका भला ऐसी इस्ति है ये विश्मुक्त खेती और सम्रद किसान की जो बात आपके सामने रखी है इस बात में हम सब पहले अपने जीवन में थोड़ा आचरन में उतारें खेत में एक एक एकड में करके देखें जिनके पास भी खेत है फिर अपने पडोस किसानों को एक एक दो दो एकड में कराएं फाइदा मिले तो अगले साल पूरे खेत में गाउं गाउं में हो और थोड़े दिन के बाद जिन जिन गाउं में योग प्रहायाम की कक्षाएं लगती है हर उस गाउं के सामने एक बोर्ड लग जाए जैसे हरी किशनपुरा का बोर्ड मुझे याद आता है कि ये पूरा गाउं विकाऊ है क्योंकि हर गाउं के परिवार पर 6 लाख रुपए का करज है क्योंकि जहर खेत में डाला है उसके लिए करज हुआ है तो इसका उल्टा बोर्ड लगे कि ये गाउं अब समरुद्द शाली है संपत्तिवान है इस गाउं के किसी किसान पर कोई करज नहीं है यहाँ का किसान पहले रोड़ पती था, अब करोड़ पती है, पहले करज लेता था बैंक से, अब करज देता है बैंक को, इसकी खेती में इतना उपजाउपन बढ़ गया है, कि सारे देश का पेट भरने की ताकत अब इस किसान में आई है, इस तरह के बोर्ड जगे जगे उस गाउं के बारे में फिल्में बनाएगा, सारी दुनिया में उसकी चर्चा होगी, और दुनिया वर के लोग, आप अगर चाहेंगे तो आपके सामने जोली फैला कर खड़े होंगे, कि बाई एक किलो गेहूं दे दो ना, गो बर गो मुतरवाला, एक किलो गना दे दो ना, क्योंकि वो मांग रहे हैं, हजारों अरब डॉलर का दुनिया में बाजार है, औरगेनिक फूड प्रोड़क्स का आप जानते हैं, इस बाजार की भरपाई करना भारत की ताकत में है, लंदन में अभी एक औरगेनिक फूड इस्टोर में में गया, वहां मैंने पूछा, तो एक पॉंड का एक किलो आलू है यूरिया डियेपी का, और चार पॉंड का वही एक किलो आलू है गोवर और गोमूतर का, मतलब लंदन के डिपार्टमेंटल स्टोर में चार गुना भाव तो अभी मिल रहा है आलू का, अगर सारे देश में इसी तरह के उत्पाद हम दे सके और सारी दुनिया में उनको सप्लाई कर सके तो चार चार गुनी कीमत डॉलर में, पॉंड में, यूरो में हम लाएंगे और भारत के किसानों के खातों में डॉलर पॉंड और यूरो ही जमा कराएंगे और डॉलर पॉंड यूरो जैसे जैसे भारत में आएगा, भारत की पांड और रूपई की उसकी उपलवता अपने आफ घट जाएगी, उसकी उपलब्ता बढ़ाने का एक ही तरीका है, कि organic food products को सारी दुनिया में export करना शुरू कर दीजे अपने आप आपको भरपूर डॉलर और पॉंड मिलने लगेगा तो एक तरीका ये भी है रुपई की कीमत बढ़ने का डॉलर और पॉंड की कीमत घटाने का डॉलर पॉंड की supply इधर बढ़ाओ और डिमांड उसकी कम करते जाओ खर्चा उसका कम करते जाओ तो रुपई की कीमत बढ़ने से इज़त बढ़े संपत्ती की कीमत बढ़े और सारी दुनिया में अंत में भारत की कीमत बढ़े भारत फिर से सोने की चिडिया बने समर्द शाली हो, स्वधेशी हो, स्वाविमानी हो किसी के सामने भीख फैलाने मांगने वाला देश ना हो देने वाला देश मने लेने वाला देश ना हो ये सब किसानों की ताकत से और विश्मुक्त खेती और समर्द किसानों की ताकत से हो सकता है ये बोलकर मैं आप सबका आभार व्यक्त करता हूँ, धन्यवाद देता हूँ